स्टोरी खत्म। ठीक है, अब डाउट्स में आते हैं। प्रियोजीत, आपका क्या डाउट था?
सर डाउट था वो क्लियर हो गया।
क्लियर हो गया।
नहीं
सॉरी सर, हम आपको बता नहीं पाए क्योंकि बहुत बिजी चल रहा है चार पांच दिन से, सॉरी।
ठीक है सर, अ, एक बात बोलना था कि एग्जाम मतलब संडे की जगह अगर थोड़ा डिले किया जाता तो रिवीजन वगैरह अच्छे से होता ना, मतलब कि जैसे ऑडिट के टाइम में हुआ था।
हाँ। हम्म? किस लिए एग्जाम संडे को किया है, किस लिए किया है, लॉजिक दे रहे हैं।
चार
नेक्स्ट वीक के बाद उसके बाद वाला वीक में ही आपका मंडे या ट्यूसडे एग्जाम है, समझ लीजिए। ये जो संडे जाएगा, नेक्स्ट संडे को कितना तारीख है, दो तीन तारीख है ना, कितना तारीख है?
तो, अ, तीन तारीख,
तो आपका एग्जाम कितना तारीख को है?
पाँच तारीख। मैं नहीं बोल रहा कि संडे को, मतलब मैं बोल रहा हूँ कि मतलब वीकडेज में भी अगर कभी
हाँ वो चलेगा, वो हम लोग बात कर लेंगे अभी क्लास में, इसीलिए हम सबको मैसेज नहीं किया। एक बार पिछले दिन हम लोग डिसाइड किए थे संडे, लेकिन अगर और ज्यादा डिले करेंगे ना तो आप लोग को मेरे को चेक करके रिप्लाई भी तो देना पड़ेगा ना तीन चार दिन में। तो आज मान लीजिए एग्जाम आ ही जाएगा तो फिर मॉक टेस्ट लेकर क्या करेंगे? तो मान लीजिए,
इसलिए मैं सर बोल रहा था अगर एग्जाम वेडनेसडे या फिर थर्सडे को अगर होता तो फिर फ्राइडे और सैटरडे को तो आप पेपर दे ही देते। अगर कुछ मतलब चेक करना होता, संडे और मंडे हो, है, और अगर संडे को आप एग्जाम देंगे तो उतना अच्छे से मतलब रिवीजन भी नहीं हो पाएगा, तो फिर एक सेटिस्फेक्शन भी नहीं आएगा एग्जाम देने।
हाँ, मेरे को पर्सनली लगता है बहुत ज्यादा थर्सडे फ्राइडे नहीं ले जाना चाहिए, because आपको एग्जाम देकर ये फील आना चाहिए कि हमारा गड़बड़ी कहां कहां पर है। तो संडे नहीं तो मंडे और मैक्स टू मैक्स ट्यूसडे, बस उससे ज्यादा नहीं।
तो फिर ट्यूसडे कर दीजिए।
क्या भाई सब लोग का क्या बोलना है? दृष्टि, पायल, वर्षा, आप लोग का क्या एडवाइस है, एग्जाम कब लेना है? संडे। अच्छा sorry, others also, anybody else? Payal आप एग्जाम दे रहे हो, निशांत जी क्या सोचे हो, एग्जाम देना है कि नहीं, कि एग्जाम्पशन ले लोगे? बट वो एग्जाम्पशन क्या करेंगे वो तो आपको बोलना, उन लोगों को बोलना पड़ेगा ना। मानव जी से मैं नहीं पूछ रहा because उनका पढ़ाई ठीक से हुआ ही नहीं है। बोलिए पायल।
सर मैं सोच रही हूँ कि एग्जेम्पशन ले लूँ।
अच्छा आप भी एग्जाम्पशन लेंगे, लेकिन एग्जा-, आप एग्जाम फीस तो दे चुके हैं ना, तो ये ध्यान रखिए, ये ध्यान रखिए, वो लोग अगर बोल,
हाँ, एग्जाम फीस दे चुकी हूँ। नहीं, साइमल्टेनियसली मैं स्टडी भी कर होगी, अगर मिल रहा है तो ले लूँगी।
हाँ वही बोल रहा हूं कि एग्जाम फीस को ही वो लोग एग्जाम्पशन फीस बोलकर एडजस्ट कर लेता है तब उचित है, लेकिन अगर वो लोग बोलेगा एग्जाम्पशन फीस आपको फिर से अलग से देना पड़ेगा, एग्जाम फीस दिया हुआ एडजस्ट नहीं होएगा, तो फिर एग्जाम देना है, हैं?
हाँ। हाँ हाँ।
Because it's not a 1000 2000 rupees, it's 13,000।
Yes.
तो अभी नॉर्मली ये सोचकर चलना पड़ेगा कि भाई एग्जाम के लिए तैयारी करनी पड़ेगी, because reply तो 3-4 दिन बाद आएगा। जब उनको मेल देंगे तो 72 घंटे लगाते हैं वर्किंग डेज, फ्राइडे के बाद सैटरडे संडे वर्किंग डे नहीं है, तो ट्यूसडे वेडनेसडे के पहले रिप्लाई नहीं आने वाला है, तो उसके लिए तो आप पढ़ाई बंद नहीं कर सकते, तो एग्जाम कब देना है क्लास में?
सर मैंने तो एक मेल किया था, उन्होंने बोला कि एग्जाम्पशन ही नहीं मिलेगा। मतलब थोड़ा अच्छे से और भी करना चाहिए था मेल।
आप प्रॉपरली, आप एग्जाम्पशन ऐसे मान लीजिए 7 लाख स्टूडेंट, 8 लाख, यार कौन क्या मेल कर रहा है, बहुत सुंदर, कौन आप, my name is Priyojit बर जो भी है, my registration number is this, I registered through Saraf Academy, I have already cleared knowledge level all the 3 subjects, I have cleared in skill level auditing subject also, I am giving माने I want to claim exemption for law subject, this is my mark sheet for first and second semester, please allot me the exemptions and I am ready to pay the relevant exemption fees which is required to be paid. और वो मेल का सीसी हम लोग को भी डाल दीजिए, हो गया। प्रॉपरली लिखेंगे ना मेल।
ओके ओके बस करें।
आपको ये सोचना है कि हमारे पास तो मान लीजिए मिला के ACCA का 400-500 स्टूडेंट है, लेकिन हमको तो एक एक जन के बारे में पता है, उनको थोड़ी ना पता है कौन मेल कर रहा है, कौन पढ़ रहा है, कौन क्या देख रहा है। You need to be very clear in your approach, in your writing to the institute. अगर पायल मेल करेगी, बोलेगी I have already registered, my name is Payal Jagdale, my registration number is this, I registered in ACCA course through Saraf Academy, I want to claim taxation paper exemptions based on my BCom qualification, my mark sheet are attached here below. Then I have already booked the taxation exam, but I don't want to give the taxation exam. I want to adjust this taxation exam fees as an exemption fees for taxation paper. Please allot me the exemption. Please communicate with me very fast because I am going to give exam. So I want to adjust. I don't want to give taxation exam. वहां पर मेल में अपना अटैचमेंट में बीकॉम का मार्कशीट सब सेमेस्टर का डाल के दे दिए, तब सीसी मेरे को भी कर दिए, देखते हैं क्या होता है। आपको प्रॉपर समझाना होगा, आप शॉर्टकट में मत डालिएगा, then communication 20 बार करना होगा। You need to understand other person don't know anything, you need to communicate from the base till the end properly. That is called simple communication skill. You need to apply simple communication skill properly. Otherwise you will go on giving to and fro mail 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 और आपका रिप्लाई आएगा नहीं, फिर आप गुस्सा माने मन में दुख होएगा। कम्युनिकेशन हर समय सुंदरता से रखना है।
ठीक है, तो आप प्रियोजीत ठीक से मेल करिए, गारंटी आएगा यार, नहीं आएगा तो हम है ना यार, हम करा देंगे, क्यों टेंशन है।
यस और सर मतलब टैक्स का भी मतलब मेल करके भी फायदा नहीं है, क्योंकि यूनिवर्सिटी का वो लेटर मांग माने मतलब मांगेंगे तो मैं तो कॉलेज का यूनिवर्सिटी का।
पता नहीं है, नया स्टूडेंट जो लोग आएगा हम लोग से, तो हम लोग वो लोग को बोल रहे हैं कि आप यूनिवर्सिटी जिसमें बीकॉम कर रहे हैं लेटर हेड पे लिख कर लाइए। हम लोग बोल रहे हैं उनको कि हम ये है हमारा सन माने फादर का नाम ये है, कॉलेज लिख कर देगा, हम ग्रेजुएशन इस कॉलेज में कर रहे हैं, मेरा ग्रेजुएशन इस साल कंप्लीट होगा, हम वो लेटर मांग रहे हैं। Because बार बार फिर बाद में इंस्टीट्यूट से कम्युनिकेशन करने में टाइम बर्बाद होता है, हम वो नहीं चाहते। तो एक ही बार में हम पूरा डॉक्यूमेंट लेकर ही रजिस्टर करेंगे, और रजिस्टर आज करें या कल करें, एग्जाम तो दिसंबर में ही देगा ना यार, दो दिन में डांस करके क्या होएगा। इससे बढ़िया पांच दस दिन में लेटर कॉलेज से ले आएगा, एक बार में लेटर के साथ एग्जाम्पशन के लिए क्लेम करेंगे, रजिस्टर करेंगे। बार बार टू एंड फोर्थ करने में स्टाफ बहुत चाहिए, एक चीज का गड़बड़ी होने से बार बार पांच पांच बार माथा लगाना पड़ता है, फिर स्टाफ को बोलना पड़ता है तुम किया नहीं किया, भाई एक ही बार में सी, सीधा करे ना कि हिट टू the target, एक ही बार में अच्छा से पढ़े ना कि पास ही हुए, क्यों ऐसे वैसे पढ़े, कोई भी काम को अधूरा कैसे करें, पूरा, ये जिंदगी में समझना है। और जो काम को आप पूरा करेंगे वो तभी होगा जब आपको मजा आ रहा है, जब आपको मजा नहीं आ रहा है तो काम कभी पूरा होने वाला नहीं, ठीक है ना। तो नया होता तो हम लोग कर, because हम लोग को कोड फोड डालना है सब कर देते, लेकिन पुराना ऑलरेडी स्टूडेंट इंस्टीट्यूट से कनेक्टेड है, बस आपको प्रॉपरली मेल डालना है, उनका जवाब प्रॉपरली आएगा, प्रॉपरली आएगा। और आप सीसी हमको भी कर दीजिए, हम इंडियन टीम को भी दे देंगे, तो दोनों जगह से कहीं ना कहीं दो चार पांच दिन में रिप्लाई आके आपका जो भी क्वेरी है वो रिजॉल्व हो जाएगा, ठीक है।
Yes sir.
Yes sir. तो और कि पायल आपका भी कोई डाउट था, निशांत जी आपका कोई डाउट, मानव जी आपका कोई डाउट, एनी डाउट? किसी को कुछ पूछना है? फटाफट भाई फटाफट कुछ पूछना है?
No sir.
Okay sir. तो अपने जो आखिरी पोर्शन है which is VAT administration, VAT का रिटर्न कब लगाना है, वैट का टैक्स कब पे करना है, अगर अपने रिटर्न टाइम पे नहीं लगाएंगे, टैक्स पेमेंट टाइम पे नहीं करेंगे तो क्या फाइन्स पेनल्टीज इंटरेस्ट लगेगा, अगर अपने गलत रिकॉर्ड्स मेंटेन नहीं करेंगे वैट का तो क्या फाइन्स पेनल्टीज लगेगा, रिकॉर्ड्स कितना दिन मेंटेन करना है, वैट के अंदर भी बड़ा कंपनी छोटा कंपनी दो तरह का है, स्मॉल कंपनी किसको बोलेंगे, उनको रिटर्न कब लगाना है, बिग कंपनीज किसको बोलेंगे, उनको रिटर्न कब लगाना है, उनको टैक्स कब पे करना है, अगर आप छोटे क्लाइंट हैं, आपका टर्नओवर उतना नहीं है, तो आप कैश बेसिस भी वैट रिटर्न लगा सकते हैं। मतलब जब पैसा आएगा तभी आप टैक्स देंगे। हमारे पास तो कैश बेसिस ही होता है, आप लोग सबको ही पैसा दिया, टैक्स का दिया तभी हम लगाते हैं। लेकिन बहुत जगह तो क्रेडिट सेल है ना, पैसा कस्टमर को बेचने के बाद दो तीन महीना बाद आ रहा है, तो हो सकता है ऑर्गेनाइजेशन सोचेगा कि हम पैसा दे कहां से जब कस्टमर दिया ही नहीं। तो आप एप्लीकेशन देकर आप कैश बेसिस सिस्टम में जा सकते हैं। जब कस्टमर पेमेंट करेगा सेल का तभी आप टैक्स गवर्नमेंट को देंगे वैट का। इंडिया में भी होएगा ही प्रोविजंस, यहां भी है। अब है कि अगर आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो वैट का क्या होएगा। अगर आप एक्सपोर्ट करेंगे तो वैट नहीं लगता है, आप तो फॉरेन करेंसी इंडिया में लेकर आ रहे हैं तो वैट नहीं लगता है। बोलेगा इंडिया में आपके पास स्टूडेंट ज्वाइन करता है तो नहीं लगता है। हाँ, उसका रूल क्या है, हम लोग तो एक्सपोर्ट करने के बाद भी जीएसटी का पेमेंट किया है। फॉरेन करेंसी, फॉरेन करेंसी मेरे अकाउंट में आना चाहिए। फॉरेन करेंसी को कन्वर्ट करके आईएनआर मेरे अकाउंट में आएगा तो हम इंडिया में फॉरेन करेंसी कहां लेकर आया। मान लीजिए कोई जाके मेरा वेबसाइट पे सीसी एवेन्यू में पे किया, सीसी एवेन्यू जो हम लोग का पेमेंट गेटवे है, सीसी एवेन्यू में वो जो डॉलर से पे किया, पाउंड से पे किया, सीसी एवेन्यू के पास डॉलर पाउंड आया और सीसी एवेन्यू वो डॉलर पाउंड को आईएनआर में कन्वर्ट करके मेरे को पैसा दिया। तो मेरे को अगर जीएसटी नहीं देना है, मेरे को सीसी एवेन्यू से कन्वर्जन सर्टिफिकेट लेना होगा, वो वैट रिटर्न के साथ, जीएसटी रिटर्न के साथ लगाना होगा कि मेरे को भारत से फॉरेन करेंसी मिला था, तब मेरे को एग्जाम्पशन लगेगा। और ये लोग सीसीएफसी सर्टिफिकेट देने में बहुत माथा लगाता है, माथा खराब कर देता है। तो हम लोग तो माथा लगाना छोड़ दिए कि भाई बाहर से भी है आपको वैट देना है। अगर फिर भी आपको जीएसटी बचाना है, आप बाहर से हैं, तो मेरा एक ईईएफसी अकाउंट है, foreign exchange convertible currency account है डॉलर में, आप सीधा सीधी डॉलर ही ट्रांसफर करिए मेरे अकाउंट में। आप अगर मेरे अकाउंट में डॉलर ट्रांसफर करेंगे तब मेरे को जीएसटी नहीं देना है, because I need to show that it is export. ये बाहर से पैसा आया, फॉरेन करेंसी हम लेकर आए, इस चीज का जरूरत एग्जाम में है नहीं है। मैं तो ऐसे ही बात कर रहा हूं, जैसे निशांत जी प्रैक्टिकली बात करते वैसे मैं प्रैक्टिकल बात कर रहा हूं। इसका क्वेश्चन कुछ नहीं आ रहा है। एक्सपोर्ट सेल कोई भी कंट्री में आप फॉरेन करेंसी लेकर आ रहे हैं कंट्री में, तो उसके ऊपर जीएसटी वैट नहीं लगता है। अगर आप इंपोर्ट कर रहे हैं, अगर आप इंपोर्ट कर रहे हैं तो आप फॉरेन करेंसी में पेमेंट कर रहे हैं, तो इंपोर्ट कर रहे हैं तो उसके ऊपर पहले आउटपुट वैट देना पड़ेगा, फिर इनपुट वैट मिलेगा। बोलेगा ये कौन सा बुद्धि हुआ? इंपोर्ट फॉरेन करेंसी आप इंडिया से दिए तो नॉर्मली जिस कंट्री से आप इंपोर्ट कर रहे हैं वैट फैट वो चार्ज करेगा, लेकिन दो कंट्री मिक्स हो गया ना, तो दूसरा कंट्री का रूल को तो इंडिया फोर्स नहीं कर सकता। तो इंडिया क्या बोलेगा कि आपने जो इंपोर्ट किया है वो इंपोर्ट पे पहले आप वैट गवर्नमेंट को दीजिए। मान लीजिए मैंने वन लाख का इंपोर्ट किया तो वन लाख पे एटीन परसेंट गवर्नमेंट को एटीन थाउजेंड दीजिए। और जब हम लोग अपना टैक्स पे करेंगे, जैसे मैंने बोला इंडिया में कल मैंने जीएसटी पे किया है for the month of July, last date शायद कल ही था ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर। बोलेगा इतना लेट से क्यों किया, अकाउंटेंट काम इतना लेट से किया तो हम क्या करें, डिले नहीं किया because नहीं तो पेनल्टी फाइंस लगता। तो मैंने जुलाई महीना का जो जीएसटी पे किया उसमें जुलाई महीना में जितना सेल हुआ उसका टैक्स मेरे को देना है, माइनस जो भी मैंने परचेजेस खर्चा किया उसका टैक्स मेरे को माइनस करके देना है। तो अगर मैंने जुलाई महीना में इंपोर्ट किया है तो पहले मैं आउटपुट टैक्स बोलकर इंपोर्ट के ऊपर वैट दूंगा और फिर एज एन इनपुट उसको क्लेम करूंगा। मतलब देना लेना नेट में जीरो है, लेकिन आपको यह करना होएगा। अब इंडिया में बहुत सारा चीज पे पहले था, ये बहुत सारा चीज हटा दिया, बोला ये तो बेकाम का एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस है, पहले आप पे करोगे फिर आप इनपुट क्लेम करोगे, क्या जरूरत है। तो इंडिया में बहुत सारी चीजों पे हटा दिया है। मेरे को याद है जब 2016 में जीएसटी आया था तो उस समय रिवर्स चार्ज बोलकर बार बार ये करना पड़ता था। मान लीजिए हमारा ही एक कंपनी है जिसके पास प्रॉपर्टी है और हमारा ही दूसरा कंपनी है जो वो प्रॉपर्टी को भाड़े पे यूज कर रहे हैं, तो अब अपना खुद का ही बात है। तो हम लोग क्या करते थे, रेंट पे करते थे, खर्चा रेंट के ऊपर पहले जीएसटी पे करते थे और फिर उसको इनपुट क्लेम करते थे। वो बंद हो गया, अब रिवर्स चार्ज बंद। मैं प्रैक्टिकल बात कर रहा हूं, मैं केवल ये समझाना चाह रहा हूं कि अगर आपको एग्जाम में कोई क्वेश्चंस आता है VAT Administration से related, relating to overseas transaction, तो आप अगर एक्सपोर्ट करेंगे तो वैट नहीं है, आप अगर इंपोर्ट करेंगे तो पहले उसके ऊपर वैट आउटपुट देना है, फिर इसी वैट को आप इनपुट वैट क्लेम कर सकते हैं, जो वो लोग रूल्स में लिखा है। यानी कि पूरा कहानी बचा क्या, अब कब रिटर्न लगाना है, कब पेमेंट करना है, कितना फाइन्स लगेगा, कितना पेनल्टीज लगेगा। अगर कोई बड़ी कंपनी है तो उसका रिटर्न फाइलिंग डेट और पेमेंट डेट अलग है, छोटी कंपनी है उसका अलग है, कैश बेसिस जा सकते हैं। ओवरसीज होने के लिए ओवरसीज ट्रांजैक्शन में एक्सपोर्ट में वैट नहीं है और इंपोर्ट के अंदर वैट, जो इनपुट जो आप खरीदेंगे उसके ऊपर पहले आउटपुट देना है फिर इनपुट मिलेगा। ये सिंपल बात को चैप्टर में समझाया जा रहा है। अब चैप्टर में पढ़ना क्या है, कितना दिन में रिटर्न लगाना है, कितना दिन रिकॉर्ड्स मेंटेन करना है, लेट से लगाएंगे क्या फाइन पेनल्टी लगेगा, बड़ा कंपनी कौन है, छोटा कंपनी कौन है, टर्नओवर का लिमिट क्या है, वही है। वो एग्जाम में लिखकर नहीं देगा।
वो आपको ध्यान करके जाना होएगा, they will not right. और अगर आप कंसीलमेंट किए हैं, बताए नहीं है, तो सारा चैप्टर में सेम कहानी चल रहा है, टेबल बना हुआ है, डेलिबरेट है, नॉन डेलिबरेट है वगैरह, उसके ऊपर 100%, 30%, 60%, वो टेबल एग्जाम में दिया रहेगा, याद नहीं करना है, वो सब जगह कॉमन है वो table, whether in the company assessment, whether it's an individual assessment, whether it's a VAT assessment, वो आपको एग्जाम में टैक्स रूल्स एंड उसमें दिया रहेगा, तो आपको उसको ध्यान याद नहीं रखना है। लेकिन वो यहां पर भी है जो मैंने टेबल फिर से नहीं बनाया, क्योंकि वैसे भी एग्जाम में वो टेबल दिया रहेगा। यानी कि बस इतना ही ध्यान रखना है, कब रिटर्न लगाना है, कितना फाइन्स, कितना पेनल्टी, अगर टाइम पे नहीं लगाएंगे, बस यही पढ़ना है। ये सब टॉपिक मैं जानबूझ के एक क्लास में एक साथ नहीं कराया, because तीन बार धीरे धीरे करने से थोड़ा सा आपको लीवे मिलेगा, टाइम मिलेगा पढ़ने के लिए। हम लोग तीन क्लास से ऐसे ही पढ़ रहे हैं, मतलब नॉर्मली मेरा फोकस है कि आपका सिलेबस खत्म हो चुका है, आप इसको खुद भी पढ़ के ध्यान रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है उसमें। बट फिर भी एक बार क्लास के अंदर थोड़ा सा फीलिंग ले आते हैं भाई। अगर हमको एग्जाम देना है, हमको भी दो बार तीन बार इसको रीड करना होएगा और सम करते वक्त ध्यान देना हो कि मेरे को याद आ रहा है कि नहीं, हम सही कर पा रहे हैं कि नहीं, नहीं कर पा रहे हैं तो पेपर करने के बाद फिर से इसको एक बार पढ़ेंगे। एग्जाम अगर आज, आज भी सुबह इसको एक बार देखना पड़ेगा, टाइम क्या है, डेट क्या है, परसेंटेज क्या है, कितना इंटरेस्ट देना है। There is no shortcut for this, you have to do this because this is the area which need to be revised before the exam exactly. हम अगर एग्जाम देते हम भी ये करते, आपको भी वो करना है, तो इसमें कुछ हाथी घोड़ा नहीं है, किसी को समझ में आएगा नहीं आएगा, नथिंग भाई, nothing. VAT Administration and overseas aspects, VAT Administration के अंदर वैट का रिटर्न लगाना, और अगर आपका वैट का रिटर्न लगाने में कोई स्पेशल अकाउंटिंग स्कीम, छोटा ऑर्गेनाइज, तो वो स्कीम क्या है, वैट का आपको पेमेंट कब करना है, अगर आप पेमेंट वगैरह करें हैं, गलती रिटर्न लगाए हैं तो फाइन्स पेनल्टीज क्या है, और ओवरसीज एक्सपोर्ट करेंगे वैट नहीं है, इंपोर्ट करेंगे पहले वैट देना है फिर इनपुट क्लेम करना है, और कुछ नहीं, that's story. बस अब प्रोविजंस, परसेंटेज ये सब ध्यान रखना है। वैट रिटर्न बोलता है VAT return traders VAT return period is normally 3 months. हम लोग यहां पर इंडिया में मेरे, मेरा organisation 3 monthly VAT return GST return लगाते हैं। जनवरी फरवरी मार्च का रिटर्न लगाते हैं अप्रैल में, अप्रैल में जून का रिटर्न लगाते हैं जुलाई में, जुलाई अगस्त सितंबर का रिटर्न लगाते हैं अक्टूबर में। हम लोग यही कर रहे हैं। मतलब नॉर्मली निशांत जी ये इंडिया और यूके में सेम है।
एक एग्जांपल दे रहा हूं, ठीक है, मैं भी थोड़ा डेट इधर उधर होएगा, लेकिन हम भी बड़े ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, हम इंडिया में छोटे ऑर्गेनाइजेशन है। हमारा इतना टर्नओवर है कि वो वैट रजिस्ट्रेशन होकर वैट पे करना ये सब जरूरी है, लेकिन हमारा इतना टर्नओवर नहीं है कि हम बहुत बड़ा बन जाएं, उतना अभी नहीं है। हम छोटे ऑर्गेनाइजेशन में आते हैं, तो नॉर्मली यूके में भी ज्यादातर लोग छोटे में ही आते हैं, तो उनको थ्री मंथली वैट रिटर्न लगाना पड़ता है। Traders who regularly receive repayments can opt to have monthly return. मान लीजिए मेरा इनपुट वैट आउटपुट वैट से ज्यादा होता है, क्यों होता है? कारण ये हो सकता है, मान लीजिए हम जीरो रेटेड गुड्स सेल करते हैं तो वैट तो आउटपुट में आएगा ही नहीं, लेकिन जो रॉ मटेरियल वगैरह खरीदा सब पे वैट लगा, हमको गवर्नमेंट से लेना है, तो हम छोटे होकर भी मंथली रिटर्न लगा सकते हैं। गवर्नमेंट से पैसा हर महीना आएगा, ठीक रहेगा ना, तीन महीना बाद क्यों लेंगे? तो ट्रेडर्स हू रेगुलरली रिसीव, आपको वैट का पैसा मिलना है, आप मंथली रिटर्न भी लगा सकते हैं। All VAT registered business must pay and submit returns electronically. Company के लिए कंपनी का जो इनकम टैक्स रिटर्न है इलेक्ट्रॉनिकल है, वैट का रिटर्न भी इलेक्ट्रॉनिक है। केवल इंडिविजुअल का return pen and paper base file किया जा सकता है। Same in India, same in India. मान लीजिए हम लोग बोलेंगे ये अलग है, इंडिया में सेम प्रोविजंस है। इंडिविजुअल का रिटर्न फिजिकली भी जमा हो जाएगा, डिपार्टमेंट में जाके कागज जमा करेंगे, बट कंपनी और वैट रिटर्न ऑनलाइन ही जमा होएगा, वो फिजिकली जमा नहीं होएगा। The VAT return shows total output VAT and total input VAT for the period. VAT return के अंदर आपको जितना आपका सेल का टैक्स आया माइनस जो रिसोर्सेस के ऊपर टैक्स लगा वो सब दिखाना है, तो नहीं दिखाएंगे तो टैक्स देंगे कैसे? The deadline for the online filing of the return and payment of tax is 1 month and 7 days after the end of the quarter. मेरे ख्याल से इंडिया में भी मेरे को नहीं याद है, अगर क्वार्टर मान लीजिए जून बीता तो उसका रिटर्न लगाने का लास्ट डेट जुलाई में है कि अगस्त में, मेरे को ध्यान नहीं है यार, वो अकाउंटेंट का काम है। वहां पर है कि क्वार्टर बीता तो एक महीना सात दिन के अंदर, यानी कि if your quarter ending on March then May seven तक आपको रिटर्न लगाना है। The deadline for online filing of the return payment of tax is 1 month and 7 days after the quarter end. इसको थोड़ा रेड कर दिए कि भाई इस बात पे ध्यान देना है। All businesses are required to keep records under marking tax digital. India में ये कितना है मेरे को मालूम नहीं है। मार्किंग टैक्स डिजिटल मतलब वैट का अपना सॉफ्टवेयर है गवर्नमेंट का, वो सॉफ्टवेयर में आपको डेटा ऑलवेज अपडेट रखना है, मतलब वैट वाला आपका डेटा कभी भी चेक कर सकता है। Business use MTD software to automatically compile a digital tax return which they must review before submitting it to HMRC. मतलब जब आप बिजनेस माने मार्किंग टैक्स डिजिटल में डेटा लिखते रहेंगे, मान लीजिए आपका अपना पर्सनल ऑर्गेनाइजेशन का सॉफ्टवेयर है, वैट रिटर्न लगाने के पहले उसमें क्या-क्या दिख रहा है वो देखना जरूरी है। जैसे इंडिया में लोग रिको करता है, रेको रिकंसिलिएशन, अकाउंटेंट को महीना खत्म होने के बाद टैक्स पे करने के लिए इतना 20 दिन क्यों लग जाता है? इतना शॉर्टकट नहीं है। महीना में कौन कौन स्टूडेंट कौन सा स्टेट से आया, बिकॉज उस स्टेट का नाम लिखना, बिकॉज 18% जो मेरा जीएसटी जाता है 9% स्टेट के पास जाता है, 9% सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाता है, तो उसको तो रिटर्न में सब जगह लिखना पड़ेगा ना कि मान लीजिए निशांत जी बिहार से हैं, तो वहाँ रिटर्न में जाएगा कि निशांत जी बिहार से हैं, उसका 9% जीएसटी बिहार गवर्नमेंट को जाएगा, 9% सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगा। मैं ऐसे एग्जांपल दे रहा हूँ। तो वो रिटर्न आपके पास अगर कोई सॉफ्टवेयर है तो आपको गवर्नमेंट का सॉफ्टवेयर में जो डेटा डाले उससे एक बार रिको करना पड़ेगा, रिकंसिलिएशन करना पड़ेगा कि भाई सब कुछ ठीक है ना, वो ये लोग भी बता रहे हैं। इसके ऊपर कोई क्वेश्चन देगा कि नहीं, हाउ आई विल से है, प्रोविजंस है, ठीक है। कुछ हाथी घोड़ा कुछ समझने का नहीं है, नथिंग लाइक that कि sir I am not understanding, कुछ है ही नहीं बार, बस एक ही बात है, दो बार तीन बार पढ़ना पड़ेगा, कुछ ऑप्शन नहीं है। VAT refunds are normally processed within 10 days. अगर आपको पैसा वापस मिलना है तो गवर्नमेंट 10 दिन में वापस देती है। इंडिया में भी वैट वापस आता है, ऐसा मत सोचना, आता है। If it is discovered that VAT was overpaid in the past, आपको अभी मान लीजिए आप क्वार्टर का रिटर्न लगाए, उसमें पैसा मिलना है तो 10 दिन में आ जाएगा। आपको 2-3 क्वार्टर पहले रिटर्न लगाए थे, अब आपको पता चला अरे पैसा वापस मिलेगा, गलती हो गया था। If it is discovered that VAT was overpaid in the past, the trader has a period of 4 years from the due date of the relevant return for claiming the refund. मतलब जिस समय आप रिटर्न माने एक महीना 7 दिन जहाँ बीतेगा वहाँ से लेकर 4 साल तक आप रिफंड क्लेम कर सकते हैं अगर आपको बाद में पता चला। सब्सटांशियल ट्रेडर्स, सब्सटांशियल ट्रेडर्स मतलब बड़ा। Substantial traders are those with a VAT liability exceeding 2.3 million pound. 2.3 million मतलब 23 लाख पाउंड। 23 लाख पाउंड के अगर दो लड्डू लगाएँगे तो इंडियन करेंसी में वैल्यू बनेगा। बोले क्यों बना रहे? ऐसे ही समझाने के लिए। It's very big organisation. You can say Reliance, ITC ऐसा कंपनी का बात कर रहा है, छोटा मोटा हम लोग जैसे गंगू तेली Prakash Saraf जैसा का बात नहीं कर रहा। They are substantial traders who are subject to specific rules. Monthly payment on account are due at the end of month 2 and 3 in the quarter of 1 by 24th of the annual liability for the previous year. जो बड़ा कंपनी है बोलेगा इंडिया में तो वैसे पेमेंट मंथली हो रहा है, रिटर्न क्वार्टर में लगा रहे हैं। इंडिया में पेमेंट मेरे को जुलाई का अगस्त में, अगस्त का सितंबर, सितंबर का अक्टूबर, रिटर्न हम 3 महीना का एक साथ लगाते हैं। यहाँ पर रिटर्न और पेमेंट दोनों आपको ऊपर क्या बोला कि भाई क्वार्टर खत्म होने से 1 महीना 7 दिन के अंदर, लेकिन बड़ा कंपनी के लिए ऐसा नहीं बोल रहे। जिनका टर्नओवर 2.3 मिलियन से ज्यादा है साल का, उन लोगों को वैट का पेमेंट मंथली करना है। मंथली कैसे करना है? At the end of the month 2 and 3 in every quarter.
मतलब मान लीजिए जनवरी फरवरी मार्च है तो फरवरी और मार्च में पेमेंट करना है। कितना? जो लास्ट ईयर आपका टोटल वैट का वैल्यू था, जितना आपको पे करना था लास्ट ईयर, उसका one by twenty fourth. Any additional amount are due on the normal payment date. Normal payment date ऊपर क्या था? जनवरी फरवरी मार्च क्वार्टर का नॉर्मल डेट है मई सेवेंथ, तो मई सेवेंथ तक बैलेंस पे करना है। उन लोगों को हर महीना पे करना है, सेकेंड और थर्ड मंथ, और उसके बाद जब आप रिटर्न लगाओगे उस समय आपको बैलेंस पे करना है नॉर्मल ड्यू डेट के अनुसार। ये बड़ा कंपनी के लिए बोला है, ठीक है। Now comes VAT records and invoices. Normally जब भी हम लोग, जब हम लोग वैट का रिटर्न लगाते हैं, मेरे यहाँ जो अकाउंटेंट लगाता है, हर एक स्टूडेंट से अगर दो रुपया भी आया है तो उसका इनवॉइस बनता है। मान लीजिए आप बोलेंगे सर मैंने इनवॉइस नहीं लिया, मांग लो यार, दे देंगे हम लोग, हम लोग को तो बनाना ही पड़ेगा ना। एक पैसा भी, एक रुपया भी सराफ एकेडमी के पास आया कहीं से भी, कुछ भी तरह से, सबका अलग-अलग इनवॉइस बनेगा। इनवॉइस में लिखा रहेगा ऊपर मेरा कंपनी का नाम Saraf Gurukul private limited, because Saraf academy is brand name, Saraf Gurukul private limited, उसका एड्रेस, उसका जीएसटी नंबर, इंडिया में जीएसटी बोलते हैं, बाहर वैट नंबर, फिर उसके बाद इनवॉइस नंबर, ये कितना नंबर इनवॉइस है, फिर हम सामान किसको बेचे, जो पर्सन है उसका नाम, जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम, क्या बेचे उसको, उसका प्राइस, उसमें वैट जोड़कर जीएसटी एटीन नाइन नाइन परसेंट जोड़कर टोटल इनवॉइस बनेगा, साइन होएगा, सब होगा। अगर मान लीजिए हम ऐसे ही स्टूडेंट को क्लासेस सेल कर रहे हैं जिस स्टूडेंट को वैट का इनपुट लेना है, तो हम स्टूडेंट को बोलेंगे तुम्हारा जो वैट का रजिस्ट्रेशन, जीएसटी का रजिस्ट्रेशन नंबर है जिस नाम में है मेरे को बताओ, वो मेल करेगा। तो हम बिल में उसका पूरा डिटेल लिखेंगे कि sold to X limited, GST number is this वगैरह वगैरह सब लिख कर देंगे। तो जब वो अपना वैट रिटर्न लगाएगा, वो इनवॉइस को सबमिट करेगा कि देखिए मैंने Prakash Saraf को, सराफ एकेडमी को वैट का पेमेंट किया था, तो वो इनपुट वैट बोलकर क्लेम करेगा। हम जिससे भी कोई भी सामान खरीदते हैं, कंप्यूटर खरीदा, लैपटॉप खरीदा, जो भी, मान लीजिए इलेक्ट्रिसिटी का पैसा पे करते हैं, टेलीफोन पे करते हैं, सब पे जीएसटी जुड़ता है, सब जीएसटी का हम क्लेम करते हैं, because सब जगह मैंने जीएसटी नंबर अपना देकर रखा है, वहां पर लिखा हुआ आता है जीएसटी नंबर। तो हम वो इनवॉइस का कॉपी लगाते हैं रिटर्न लगाने में, तो मेरे को जीएसटी इनपुट मिलता है, नहीं तो मेरा तो जीएसटी बहुत ज्यादा हो जाएगा। जब हम लोग रिसोर्सेस खरीद रहे हैं, जीएसटी पे कर रहे हैं, तो वो इनपुट वैट हो गया, और आउटपुट वैट आप लोगों से जो ट्यूशन फीस मिला वो, तो आउटपुट वैट में से इनपुट वैट माइनस करके गवर्नमेंट को पे करना है, तो उसके लिए तो प्रॉपर इनवॉइसिंग होना पड़ेगा ना। वो इनवॉइसिंग का रूल बता रहा है। इंडिया में सेम है। मैं इतना लीगल लॉज नहीं जानता, अकाउंटेंट है, काम करता है, आता है, उसका काम है ये करना, सब कुछ हम कैसे करें यार। बट एक बेसिक कॉमन सेंस लगाएंगे, इनवॉइस दुनिया में सब जगह एक ही जैसे बनता है, कोई अलग कहानी नहीं है।
ये लोग बोल रहे हैं वो इनवॉइस के अंदर क्या-क्या डिटेल होना चाहिए, इनवॉइस का पूरा स्ट्रक्चर क्या होना चाहिए, ठीक है। VAT records and invoices. Records must be kept for all goods and services received and supplied in the business. Business are required to keep their VAT records digitally. The records must be sufficient to allow VAT return to be completed and to allow HMRC to check the return. Digitally जमा करना है और HMRC check करेगा। हम लोग जीएसटी में जमा करते हैं और जीएसटी डिपार्टमेंट उसको चेक करता है। Records must be kept up to date, must be preserved for 6 years. Same story वहां भी था, सारा जगह 6 साल पड़े हैं। इंडिया में सब 6 साल है, सब। हाँ, कोई आपके अगेंस्ट में कोई केस फेस चल रहा है तो इन that case जब तक केस खत्म नहीं होगा रखना पड़ेगा, लेकिन कोई केस अगर आपके साथ नहीं है तो 6 साल तक डॉक्यूमेंट्स रखिए, उसके बाद फेंक दीजिए फाड़ के, खत्म। अगर आप कोई कंसीलमेंट किए, वैट था जानबूझ के पे नहीं किए, तो 6 साल बाद भी आ तक आ सकता है गवर्नमेंट। वो सब कंसीलमेंट हो गया ना, डेलिबरेट, ये सब जानबूझकर, तो इन that case तो 6 साल का कोई लिमिट नहीं है, because अप्रूव कैसे करेंगे मैंने चोरी नहीं किया। Typical records include copies of all VAT invoices, evidences supporting claim for recovery of input, output, input, VAT account, summaries of the total output, input. जब वैट रिटर्न लगाता है, एक्सेल फाइल में ही मेरा अकाउंटेंट करीब 20 ठो कॉलम बनाता है, 20 तरह का चीज, ये वो नाम उसका अलग-अलग रहता है, उसको पता है भाई क्या करना है, हमको नहीं पता है, हम ध्यान नहीं देते, बस वो दिया, हमको पेमेंट करना, हम पेमेंट कर देते, हो गया। पेमेंट भी स्टाफ करता है, उसको बताया हुआ है क्रेडिट कार्ड नंबर ये सब, वो पेमेंट कर देता है ऑनलाइन, कहानी खत्म। लेकिन मैं देखते रहता हूं, कभी वैट लगाने के पहले मेल किया कि सर वैट का पैसा इतना है जीएसटी का, फिर स्टाफ पेमेंट किया, ओटीपी आया, फोन से ओटीपी तो देना पड़ेगा ना, नहीं तो कैसे पेमेंट होएगा, उतना तो करना पड़ेगा। लेकिन हम उसमें दिमाग नहीं लगाते हैं, ये नहीं कि आता नहीं और दिमाग लगाने में कोई टाइम लगेगा, 2 घंटा में सब समझ में आ जाएगा क्या है क्या नहीं है, कौन सा रिकॉर्ड लगाना है। लेकिन वो मेरा फोर्टे नहीं है, that is not my cup of tea, हर चीज हम नहीं कर सकते। A VAT invoice provides, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस एग्जाम्स में आता है, इनवॉइस में क्या-क्या होना चाहिए। A VAT invoice provides evidence for the reclaim of input VAT when customers do their own VAT return. VAT invoice proper होगा तो ही आपको इनपुट मिलेगा। It must be issued with a standard rated supply made to a VAT registered customer within 30 days of the date of supply. उस दिन हम लोग जो क्वेश्चन कर रहे थे तो उसमें क्वेश्चन के अंदर आया था कि वैट रजिस्टर्ड पर्सन ओनली। तो कोई स्टूडेंट ने बोला था क्लास में, वर्षा शायद आप ही ने बोला था कि सर ये आगे वाले चैप्टर में शायद आएगा, ये आ गया। उस दिन हम लोग सोच रहे थे कि ये रजिस्टर्ड पर्सन को ही सेल करने का क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि मैंने बोला कि आप लोग जब मेरे को पेमेंट किए तो मैंने इनवॉइस दिया, तो आप लोग से भी तो जीएसटी लिया है मैंने, इनवॉइस तो आपको भी दिया है। ये उस क्वेश्चन का आंसर है जो पिछले दिन कर रहे थे। It must be issued when a standard rated supply is made to a VAT registered customer within 30 days of the date of supply.
अगर मान लीजिए मेरे पास कोई स्टूडेंट ज्वाइन किया, बोला भैया हमारा चार्टर्ड फर्म है, भैया हम कोई कंपनी के थ्रू ज्वाइन कर रहे हैं, वो कंपनी के नाम में, तो वो थर्टी डेज के अंदर हमको उसको इनवॉइस देना है, लेकिन उसको मांगना तो पड़ेगा ना, हम तो इनवॉइस बना ही रहे हैं यार, हमारा तो काम ही है इनवॉइस बनाना, because नहीं तो हम वैट रिटर्न लगाएँगे कैसे। जितना सेल हुआ हर एक सेल का इनवॉइस बनाकर, हर एक इनपुट का इनवॉइस वहाँ बंच बनाकर जमा करना पड़ेगा ऑनलाइन, कोई फिजिकल नहीं, लेकिन मेरे को तो बनाना ही पड़ेगा। आप मांगेंगे तो हम दे देंगे, क्यों नहीं देंगे। कोई भी जन अगर छह महीना पहले भी पे किया है, आपको इनवॉइस चाहिए, बकायदा आपको इनवॉइस मिल जाएगा। आप मेल करिए, मेरा टीम आपको इनवॉइस मेल कर देगा, अकाउंटेंट दे देगा आपको। जो इनवॉइस हम लोग छह महीना पहले गवर्नमेंट को दिए थे वही वाला, कोई अलग नहीं और सेम। Because जब तक हम आपको इनवॉइस देंगे नहीं तब तक आपको इनपुट मिलने वाला नहीं। It can be sent electronically, लेकिन चार साल पहले, अब उसका रिटर्न नहीं, अब आपको रिफंड माने उसका इनपुट नहीं मिलेगा, कोई लिमिट होगा। तो कोई एक साल पुराना होता है तो वैट रिटर्न तो पूरा साल का भी एक ठो अलग से लगता है, तो उसके बाद गवर्नमेंट कोई रिटर्न वगैरह वापस नहीं देने वाला है पैसा। इंडिया में तो ऐसा है मेरे ख्याल से, यहाँ पर तो चार साल बोला था। It can be sent, ये इनवॉइस का फॉर्मेट पूरा क्या, it can be sent electronically if the customer agrees. आप फिजिकली भी दे सकते हैं कस्टमर को और ऑनलाइन इनवॉइस भी दे सकते हैं। A VAT invoice must contain the following, सब वही है जो आपकी फीलिंग में आएगा। पहले कंपनी का नाम Saraf Gurukul private limited, then five number mango lane, Surendra Mohan Ghosh Sarani, Kolkata one, VAT registration number मेरे को याद नहीं है, मेरा खुद का ही। फिर इनवॉइस डेट, किस डेट का इनवॉइस है, फिर टैक्स पॉइंट, टैक्स पॉइंट मतलब ये कौन सा पीरियड का है। तो अगर हम यहाँ पर ये टैक्स पॉइंट इंडिया में अलग से हम लोग तो नहीं लिखते, हम लोग तो डेट लिखते हैं तो पता चल जाता है जुलाई का है। अगर आज के दिन इनवॉइस बनेगा, कोई भी स्टूडेंट पे किया तो कौन सा इनवॉइस बनेगा, अगस्त का बनेगा। तो हम लोग के यहाँ तो कोई टैक्स पॉइंट अलग से है नहीं। यहाँ पर ये लोग लिख रहे हैं टैक्स पॉइंट सितंबर, ये टैक्स पॉइंट कहाँ से आया, किसी को कुछ पता है? What do we mean by tax point? दृष्टि,
I think it is related to the basic tax point and the actual tax point instead.
एकदम एकदम एकदम। ये यहाँ क्यों नहीं है? Because previous chapter में पढ़ चुके कि बेसिक टैक्स पॉइंट के अलावा अगर आपने इनवॉइस पहले दे दिया, अगर पैसा पहले मिल गया तो टैक्स पॉइंट वो माना जाएगा। अगर चौदह दिन के अंदर इनवॉइस दे दिए तो वो माना जाएगा, और नहीं तो नॉर्मल। नॉर्मल क्या था बेसिक टैक्स पॉइंट में? जब आप सामान का कंट्रोल कस्टमर को देंगे, सर्विस डिलीवरी करेंगे, है ना,
Yes sir.
तो वो टैक्स, वो टैक्स पॉइंट डेट यहां लिखना है कि आपका टैक्स पॉइंट क्या है। इंडिया में ये नहीं है सर, ठीक है। <coughs> इनवॉइस नंबर, हर इनवॉइस का नंबर होता है, इनवॉइस नंबर यहां पर लिख दिया, पहले सप्लायर का नाम, आपका, आप सेलर हैं, आपका नाम, यहां लिख दिया वैट रजिस्ट्रेशन नंबर, यहां लिख दिया इनवॉइस कब दिया, यहां लिख दिया टैक्स पॉइंट, यहां लिख दिया सिक्वेंशियल नंबर ऑफ इनवॉइस। इतना तो हेडिंग हो गया, ठीक है। फिर उसके बाद लिखा कस्टमर का नाम, कस्टमर का एड्रेस फेड्रेस, कस्टमर नेम एंड एड्रेस, जो हम लोग भी लिखते हैं। मान लीजिए प्रियोजीत है, अब प्रियोजीत का हम लोग इनवॉइस में प्रियोजीत बर्मन नाम लिख दिए, लिख दिए कि he has joined for these subjects. आप मांगे नहीं तो भी बना है इनवॉइस, आप नहीं मांगे तो डिपार्टमेंट को तो देना होएगा ना। लेकिन प्रियोजीत अगर बोलेगा मेरा इनवॉइस मेरे को दीजिए तो एड्रेस फेड्रेस मांग कर पूरा लिख कर देंगे बाकायदा। तो ये इनवॉइस हो गया, उस पर कस्टमर का नाम और एड्रेस हो गया, उसको क्या दिया, हम का क्या कोर्स बेचे, स्किल लेवल वगैरह जो भी लेवल जो सम-, सामान आप बेचे, description of goods and services offered, complete address, name and address. फिर उसके बाद सामान को डिलीवरी कहीं पहुंचाना है तो अलग से और भी कुछ पैसा लगा, माने बिल में हम अलग अलग दिखा रहे हैं। Total VAT inclusive amount, VAT exclusive amount अलग से, वैट अलग से जोड़ा। इंडिया में भी मैं ट्यूशन फीस आपसे मान लीजिए मैंने 30,199 दो सब्जेक्ट के लिए लिखा, तो पहले हम लोग जब इनवॉइस बनाते हैं तो वो जीएसटी छोड़कर होता है। 30,199 डिवाइडेड बाई 118 इंटू 100, जो आएगा फिगर वो चौबीस पच्चीस हजार रुपया आएगा। फिर नीचे बोलेंगे जीएसटी, उसमें state sales tax, state goods and service tax is 9% and central goods and service tax 9%, दोनों अलग-अलग फिगर निकालेंगे, फिर इनवॉइस का टोटल में जोड़ेंगे, तब आपको इनवॉइस का टोटल मिलेगा सर। सेम इंडिया में रूल है, सेम रूल है। Number no discount on orders below 100, इन लोग अगर डिस्काउंट का कोई रूल है वो बताना है। हमारे यहां तो कोई डिस्काउंट का रूल नहीं है सर, कुछ नहीं बताना है। रेट ऑफ वैट आपको मेंशन करना जरूरी है, आपका वैट रेट क्या है, मेरा 18% है। इंडिया में तीन तरह का रेट है, 18, 28 एंड 5%। कुछ एसेंशियल आइटम पे 5% है, लग्जरी आइटम पे 28% है और मेरा जैसा आइटम पे 18% है। लेकिन अगर स्कूल कॉलेज को ट्यूशन फीस देंगे, स्कूल कॉलेज को, तो वैट नहीं है। हम लोग स्कूल कॉलेज नहीं है, सो फॉर that reason हम लोग के लिए वैट है। बोलता है कि इनवॉइस को थोड़ा सिंप्लीफाइड वे में भी बनाया जा सकता है, इतना झोल झाल लिखने का जरूरत नहीं है। A simplified invoice can be issued for supplies less than $250 VAT inclusive. अगर किसी कस्टमर को आप 250 के अंदर का सामान बेचना है तो आपको इतना डिटेल नहीं लिखना है। Simplified invoices are less detailed and only need to show supplier's name. हम लोग ऊपर भी लिख रहे थे सप्लायर्स नेम, अपना कंपनी का नाम तो लिखना होगा, एड्रेस लिख रहे थे, अपना वैट, यानी कि ये तो दोनों कॉमन है, भूल जाइए इसको। डेट ऑफ सप्लाई ऊपर भी लिख रहे थे, डेट ऑफ सप्लाई लिख रहे थे क्या ऊपर?
हम तो इनवॉइस डेट लिख रहे हैं, टैक्स पॉइंट लिख रहे हैं, डेट ऑफ सप्लाई नहीं लिख रहे हैं। यानी कि अगर आप सिंप्लीफाइड इनवॉइस बनाएंगे तो ये नया चीज हो गया, date of supply, description sufficient to identify goods and services. ये क्या लगता है, ये दोनों में है, सिंप्लीफाइड और नॉर्मल में। Description sufficient to identify goods and services. ऊपर में जब ये बोल रहे हैं कि ये नॉर्मल इनवॉइस है, ये नॉर्मल इनवॉइस में आपको बोला जा रहा है डिस्क्रिप्शन that identify goods और सर्विसेज, सप्लाईज एंड क्वालिटी सप्लाइड, यहां तो ये और ये नीचे भी है, यानी कि शॉर्टकट इनवॉइस में, सिंप्लीफाइड इनवॉइस में ये भी है। वैट रेट एप्लीकेबल वहां भी है, amount payable including VAT for each rate, ये थोड़ा अलग है, ध्यान देंगे। नॉर्मल इनवॉइस के अंदर आपको वैट को छोड़कर अमाउंट क्या है, फिर वैट अलग, फिर टोटल इंक्लूसिव वैट क्या है वो लिखना है। लेकिन सिंप्लीफाइड इनवॉइस में वैट रेट लिखना है और इंक्लूडिंग वैट अमाउंट क्या है सीधा वो लिखना है। अमाउंट पेएबल इंक्लूडिंग वैट, अलग से वैट को छोड़कर अमाउंट क्या है वो लिखने का जरूरत नहीं है, लेकिन वैट रेट दोनों में कॉमन है। यानी कि क्या चीज अलग हुआ सिंप्लीफाइड इनवॉइस में, date of supply, amount payable including VAT, और क्या ऐसा नहीं लिखा कि कस्टमर का पूरा होम एड्रेस डिस्क्रिप्शन लिखिए, नहीं बोला, टैक्स पॉइंट नहीं बोला, इनवॉइस डेट नहीं बोला, नंबर्स तो कॉमन है लेकिन बोला नहीं है, और क्या नहीं बोला, ये भी नहीं बोला rate of discount if any offered. यानी कि सिंप्लीफाइड इनवॉइस में बहुत सारा चीज मिसिंग है। कब बना सकते हैं सिंप्लीफाइड इनवॉइस? अगर किसी को 250 के अंदर सप्लाई किए। Look at the following list of items, select by entering the appropriate number whether the items should only be shown on a normal detailed VAT invoice, should be shown on both a normal detailed VAT invoice and a simplified invoice, or should not be shown on either form of invoice, should only be shown on normal detailed VAT invoice, should be shown on both normal detailed VAT invoice and simplified invoice, should not be shown on either of the invoice. पहला खाली डिटेल्ड, दूसरा दोनों में और तीसरा कहीं नहीं। बोलता है ये सब आइटम को आपको नंबर देना है, 1 2 3, आइडेंटिफाइंग नंबर। ये आइडेंटिफाइंग नंबर क्या हुआ?
इनवॉइस का नंबर, because goods का आइडेंटिफिकेशन नहीं बोल रहा, आइडेंटिफाइंग इनवॉइस नंबर। तो आज इस सिंप्लीफाइड इनवॉइस पे तो नंबर देने बोला नहीं है भाई, तो you can see only one tax point, only one delivery date, only two, कि वन एंड टू दोनों।
सर ओनली टू, क्योंकि उसमें तो डेट ऑफ सप्लाई नहीं, नहीं
लेकिन ऊपर में ओनली सिंप्लीफाइड इनवॉइस तो क्वेश्चन में नहीं है ना। क्वेश्चन ये है, पहला वाला बोला डिटेल्ड, दूसरा वाला बोला डिटेल्ड और सिंप्लीफाइड, दूसरा बोला किसी में नहीं, तो हम ओनली टू अगर लिख रहे हैं तो भी तो फर्स्ट में भी घुस जा रहा है, समझ लीजिए। देखते हैं एक बार, total amount of VAT payable that is only in, लेकिन ये तो दोनों में ही आएगा ना। Total amount of VAT payable तो only one, total amount of VAT payable only one, because in a simplified invoice अलग से वैट का फिगर नहीं है, टोटल इंक्लूसिव अमाउंट है। लेकिन नॉर्मल डिटेल्ड इनवॉइस में विदाउट वैट, वैट अलग से फिर टोटल आता है, तो total amount of VAT payable is only in one, not in two. Nishant ji,
Yes sir.
Customers registration number only in one, because जो सिंप्लीफाइड इनवॉइस है उसमें तो कस्टमर रजिस्ट्रेशन नंबर लिखने बोला नहीं है। बट लेकिन अगर प्रैक्टिकल लाइफ की बात करेंगे, अगर छोटा मोटा सेल भी है और उसको वैट इनपुट चाहिए तो मेरे को तो उसका जीएसटी नंबर लिखना पड़ेगा इनवॉइस में। आइडेंटिफाइंग नंबर, टैक्स पॉइंट क्या लिखा है ये लोग देखते हैं एक बार। ए के लिए ओनली वन लिख रहा है because invoice number आपको सिंप्लीफाइड इनवॉइस में लिखने बोला नहीं है। बी के लिए टू लिख रहा है, मतलब दोनों में चाहिए। टैक्स पॉइंट डेट दोनों में चाहिए, लेकिन यहां तो क्लैरिटी नहीं आ रहा था। यहां लिखा सिंप्लीफाइड इनवॉइस में date of supply, should we say date of supply as a tax point? Because
Sir वो तो बेसिक टैक्स पॉइंट ऑलरेडी है ना, डेट ऑफ सप्लाई और डेट ऑफ
वही बोल रहा है, तो इसको मान लीजिए हम लोग मान लेते हैं कि दोनों में चाहिए। ये सी नंबर किसी में भी नहीं चाहिए। सी नंबर क्या था? डिलीवरी डेट किसी में भी नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए सी? तो इसका
सर ऐसा भी तो हो सकता है कि मतलब सप्लाई और डिलीवरी के बीच में थोड़ा टाइम गैप है।
नहीं तो डेट ऑफ सप्लाई और डिलीवरी डेट दोनों में क्या अंतर हुआ?
सर डेट ऑफ सप्लाई मतलब हमारे यहाँ से जब हम लोगों ने सप्लाई मतलब गोडाउन से निकल गया, ऐसा सर।
हम इसको कंफ्यूजन दूर करने के लिए टैक्स पॉइंट लिख दे रहे हैं और इसको हम रेड से नॉर्मल ब्लू कर दे रहे हैं, क्योंकि हम लोग को तो जल्दी से ध्यान रखना पड़ेगा ना, नहीं तो कैसे होएगा, है ना। हम इसको डेट ऑफ, because वो कंफ्यूजन कर रहा है मेरे को, delivery of supply, date of delivery बोलता है कोई भी इनवॉइस में नहीं चाहिए, कस्टमर को कौन सा दिन सामान सर्विस दिए मतलब नहीं है, टैक्स पॉइंट चाहिए। डी नंबर वन, डी नंबर मतलब वैट पेएबल तो खाली वन में आता है because उसमें तो इंक्लूसिव वैट फिगर आता है। और ये लास्ट नंबर क्या है, customer registration number. Customer registration number ये लोग तीन नंबर लिख रहे हैं, मतलब किसी में भी नहीं चाहिए। ऐसा कैसे? ये वाला में तो नहीं चाहिए, लेकिन ऊपर में कस्टमर्स नेम एंड एड्रेस यहां पर भी नहीं चाहिए, लेकिन ऊपर लिखा कि अगर आप वैट रजिस्टर्ड पर्सन को सामान बेचेंगे तो आपको वैट रजिस्ट्रेशन नंबर कस्टमर का लिखना आएगा। यानी कि कस्टमर रजिस्ट्रेशन नंबर इनवॉइस में तभी आएगा जब आप कस्टमर जो जिसको बेच रहे हैं वो वैट रजिस्टर्ड है। जैसे मैंने आप लोग को सेल किया तो मैंने आपका इनवॉइस में वैट रजिस्ट्रेशन नंबर आपका नहीं लिखा है ही नहीं आपका कहां से, प्रियोजीत का वैट रजिस्ट्रेशन नंबर हम कहां से लाएंगे, मानव का कहां से लाएंगे, हमारे पास थोड़ी ना है। यानी कि वैट रजिस्ट्रेशन नंबर किसी में भी कंपलसरी नहीं है। हां, अगर आप रजिस्टर्ड पर्सन को बेचेंगे तभी कंपलसरी होएगा। ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आ जाता है। यानी कि सी नंबर और हाँ
सर अगर सर अगर बी टू सी ट्रांजेक्शन है तब तो दे ही नहीं पाएंगे। बी टू बी ट्रांजेक्शन,
नहीं, बी टू सी में भी होता है सर।
बी टू सी में जीएसटी नंबर कहाँ से डालेंगे सर?
तो अब मेरा तो सारा सेल बी टू सी ही है यार, सोचो
आप जीएसटी नंबर कहाँ से डालेंगे हम लोगों का?
हम तो कितना जन को देते हैं। वो लोग क्या बोलता है, जैसे एक चार्टर्ड अकाउंटेंट है, क्लासेस लेने आया, तो वो चार्टर्ड अकाउंटेंट बोला सर मेरा फर्म है बहुत सारा ऐसा, बोला हमको जीएसटी इनपुट,
तो वो, वो ट्रांजेक्शन फिर बी टू बी काउंट हो गया ना सर। अगर आप चार्टर्ड अकाउंट नहीं, वो तो, वो तो एम्प्लॉय डिक्लेयर कर रहा है ना, तो आप कंपनी को इनवॉइस
बट वो खुद पढ़ रहा है, वो खुद पढ़ रहा है। हाँ, आप, आप वैसे बी टू बी बोल रहे हैं, मैं बी टू बी सोच रहा हूं कि एक साथ बल्क में डील हुआ volume.
नहीं नहीं, B to B business to business, ठीक है।
हाँ अच्छा ठीक है, ठीक है,
तो मेरा क्वेश्चन ये है कि बी टू सी अगर दिए तब तो हम जीएसटी या वैट जो भी है वो डाल ही नहीं पाएंगे कस्टमर का।
नहीं डाल पाएंगे। हाँ
एक और बी टू बी है और उसमें लिख रहा है कि शुड नॉट बी शोन, तो ये तो इम्प्रैक्टिकल हो गया ना सर एकदम से, नंबर वन।
हाँ हाँ
नंबर टू, जो पॉइंट नंबर डी है जिसमें डाला है कि सिर्फ हम लोगों को वन नंबर में वैट पेबल डालना चाहिए। मान लीजिए कोई अगर ग्रोसरी शॉप है यूके में और अगर वो चॉकलेट बेचता है जिसका टेन माने डॉलर या पाउंड जो भी है, हाँ ठीक, तो उसमें भी अगर वो वैट पेबल अगर वो बिल काटेगा तो कस्टमर को दिखाएगा नहीं कि वैट पेबल आया कितना है।
हाँ हाँ, दस पाउंड, हाँ हाँ बोल रहा है वो कस्टमर को उतना जानने का जरूरत नहीं है। ये लोग वहाँ ऐसा बोल रहे हैं, कस्टमर को पता चल सकता है, उसको बोलेगा बता दिया जाएगा, बट उसमें बिल में ऐसे नहीं दिखाना है कि इसमें वैट का पैसा इतना है, अगर 250 तक है तो।
ओके।
ये लोग बोल रहे हैं सिंप्लीफाइड, बोला चीज को सिंप्लीफाइड कर देते हैं, आपको उस केस में सिंप्लीफाइड इनवॉइस चलेगा। ये लोग ऐसा बोलना चाह रहे हैं। इंडिया के अंदर तो मेरे को नहीं मालूम है यार, सॉरी I don't know.
नहीं सर, लगभग बहुत सारे कंट्रीज में जब तक देखिए बहुत सेंस वाला बात है सर ये।
हाँ हाँ
जैसे मान लीजिए अगर मेरा मैंने मैं, मेरा सुपरमार्केट है, 250, अ, पाउंड का अमाउंट हो गया इंडिया में मोटा मोटा पच्चीस हजार रुपये, तो 25,000 से नीचे का एक बिल आराम से बनेगा सर, वहाँ पर भी वो पेबल बनेगा।
हाँ पच्चीस है, हाँ हाँ भर्ती करके बनता है यार। हाँ हाँ
तो उस केस में मेरा सुपरमार्केट है तो हम किसी को वैट पेबल अगर हम मैंने शो नहीं करेंगे तो मेरा सॉफ्टवेयर में फिर डिटेल्स थोड़ा मतलब हौच-पौच है सर कि कस्टमर,
हाँ माने सॉफ्टवेयर के अंदर वो अपने आप into eighteen by into twenty by one twenty करके निकाल के बस पेमेंट हो जाएगा जोड़ के।
हाँ मतलब इंक्लूसिव दिखा रहे हैं मगर वैट पेबल नहीं दिखा रहे बिल में, तो हो, हो सकता है, ठीक है।
हाँ माने एंट्री जब करते, जैसे हम लोग मान लो हम लोग तो एंट्री करते हैं ना कि ट्यूशन फीस का कैश आया, bank debit, credit tuition income VAT को छोड़कर, and credit VAT payable GST payable अलग से क्रेडिट करके रखते हैं। फिर बाद में पूरा महीना बीत जाता है तो हमारे पास लेजर रेडी है कि मेरे को जीएसटी कितना पे करना है, उसको रिकंसाइल करते हैं कि पूरा महीना में जो फीस आया सब रिकॉर्ड हुआ कि नहीं, सबका बिल बना कि नहीं। फिर उसके बाद देखते हैं क्या क्या खर्चा हुआ, खर्चा में जो जो खर्चा, मान लीजिए मैंने कंप्यूटर खरीदा तो हम लोग एंट्री करते हैं कंप्यूटर अकाउंट डेबिट वैट को छोड़कर, वैट इनपुट ऑन कंप्यूटर अलग से डेबिट किए, क्रेडिट कैश या बैंक जो मैंने पैसा दिया तो वो भी हम लोग फिर बाद में चेक करते हैं कि सारा इनवॉइस वगैरह रेडी है ना, उसको अलग करके सेट करते हैं। फिर उसके बाद कैलकुलेशन में आउटपुट माइनस इनपुट माइनस करते हैं और फिर रिटर्न लगाते हैं, पे करते हैं। ये हम लोग करते हैं, ये अकाउंटेंट करता है। तो वो इंटरनली किया जाएगा, बट आपको इनवॉइस बनाने के टाइम पे उतना ब्रेकअप नहीं दिखाना है, ये बोलना चाह रहा है ये लोग,
ओके।
मेरे को लग रहा है। नहीं क्या हम लोग क्या चाहते हैं जिंदगी में, सिस्टम थोड़ा सिंपल हो, ये लोग बोल रहे हैं हम सिंपल कर रहे हैं मे बी। <laughs> ठीक है। लेट पेमेंट और लेट फाइलिंग, आप अगर देरी से जमा करेंगे तो फाइन पेनल्टी क्या लगेगा? Default occurs when a VAT return is filed late और VAT payment is made late. Late pay माने रिटर्न फाइलिंग और पेमेंट दोनों ड्यू डेट क्या है? क्वार्टर का एक महीना सात दिन बाद, मार्च के लिए May seventh. For a late payment a default surcharge penalty may arise. कितना होगा नीचे लिखा हुआ है। ऑन द फर्स्ट डिफॉल्ट, पहला मान लीजिए मेरा पहला बार डिफॉल्ट हुआ है, मेरा क्वार्टर खत्म हुआ जून और मैंने अगस्त सात तारीख तक जमा नहीं किया, जुलाई तो बीती गया, अगस्त सात तारीख तक। On first default HMRC will serve a surcharge liability notice specifying a 12 month surcharge period starting from the end of the return period.
आपके पास वैट डिपार्टमेंट से नोटिस आएगा कि भाई आपका रिटर्न इस साल का, इस क्वार्टर का लगा नहीं है, डिले हो गया, आपको कोई पेनल्टी नहीं देना है, बस अब ये 12 मंथ्स पीरियड चालू हो गया, यहाँ ध्यान देना है। बोलेगा नहीं समझ में आ रहा है, 5 मिनट रुकिए समझ में आएगा। मान लीजिए मैंने जून का रिटर्न सेवेंथ अगस्त तक यूके में नहीं लगाया, डिले हो गया, तो अब सेवेंथ अगस्त से मेरा 12 मंथ्स का एक सरचार्ज पीरियड चालू हो गया, सरचार्ज पीरियड स्टार्ट हो गया, ठीक है। There is no default surcharge. अगर मैंने पहला बार डिफॉल्ट किया है कोई पेनल्टी चार्ज नहीं है। For each further default during the surcharge period, the surcharge period is extended to end 12 months after the end of the latest period of default. If VAT has been paid late, there is a surcharge based on the outstanding amount. This charge depends on the number of defaults in the surcharge period. Default in the surcharge period, first 2% extra, second 5% extra, third 10% minimum 30, fourth and subsequent 15% minimum 30. मैंने जून का रिटर्न सेवेंथ अगस्त तक नहीं लगाया, यूके की बात कर रहा हूँ, इंडिया की नहीं। जून सेकेंड क्वार्टर खत्म हुआ, मैंने सेवेंथ अगस्त तक रिटर्न पैसा नहीं दिया, डिले हो गया। तो सेवेंथ अगस्त 2023 से सेवेंथ अगस्त 2024 तक मेरा डिफॉल्ट सरचार्ज पीरियड चालू है। जिस दिन डिफॉल्ट हुआ उस दिन से 12 महीना आप गिन लीजिए। अब मान लीजिए मैंने ये जो डिफॉल्ट पीरियड चालू हुआ सेवेंथ अगस्त 2023 से, इस पीरियड में मेरा रिटर्न फिर से लगाने का टाइम कब आएगा? जू-, जून का तो मैंने डिले किया, जुलाई अगस्त सितंबर का रिटर्न मेरे को नवंबर 7 तक लगाना है। मान लीजिए मैंने उसमें भी डिफॉल्ट कर दिया, अब पेनल्टी लगेगा। Default in the surcharge period, पहला बार आप डिफॉल्ट करेंगे पेनल्टी नहीं है, लेकिन जब आप पहला डिफॉल्ट करेंगे तो वहाँ से 12 महीना आप गिन लीजिए, उसके अंदर अगर आप फिर से डिफॉल्ट करेंगे तब पेनल्टी, जितना आपका वैट अमाउंट है उसके ऊपर। फर्स्ट बार डिफॉल्ट करेंगे 2%, सेकंड बार डिफॉल्ट करेंगे 5%, थर्ड बार डिफॉल्ट करेंगे 10% और मिनिमम 30, और फोर्थ और सब्सिक्वेंट बार डिफॉल्ट करेंगे 15%। अब ध्यान दीजिए, मान लीजिए आपने जून का रिटर्न सेवेंथ अगस्त तक नहीं लगाया, तो सेवेंथ अगस्त 23 से लेकर सेवेंथ अगस्त 24 तक आपका सरचार्ज पीरियड चल रहा है, डिफॉल्ट पीरियड चल रहा है। ये पीरियड कब खत्म होगा? जब आप आगे का चारों रिटर्न सेवेंथ अगस्त 24 तक टाइम पे लगाएँगे। मान लीजिए आपने अक्टूबर सितंबर का रिटर्न नवंबर 7 तक नहीं लगाया, तो अब नवंबर 7 23 से लेकर नवंबर 7 24 तक आपका सरचार्ज पीरियड चलेगा।
जब आप डिफॉल्ट करेंगे वहां से पीरियड स्टार्ट होगा एक साल तक, और उस एक साल के अंदर सारा रिटर्न टाइम पे लगाना होएगा। अगर आप उस एक साल में फिर से डिफॉल्ट करेंगे वहां से नया बारह महीना चालू होएगा। ऐसा ये लोग बोल रहे हैं। ये कैसे समझ में आता है? यहां से नहीं समझ में आता है। जब नीचे का एग्जाम्पल देखते हैं चकाचक समझ में आता है, चकाचक। देखिए जब भी कुछ पढ़ते हैं लॉ रेगुलेटरी चीज, मान लीजिए कोई प्रोविजन पढ़ रहे नहीं समझ, टेंशन मत लीजिए, नीचे आइए नीचे। मान लीजिए प्रियोजीत आप दो दिन डाउट भेजा, मेरे को मालूम था कि थोड़ा देर बाद आप बोलेगा मेरा हो गया, क्योंकि आप कोई प्रोविजन पढ़ रहे हैं इंटरप्रेट नहीं कर पा रहे। जब नीचे एग्जाम्पल पढ़ेंगे वो अपने आप समझ में आ जाएगा। It is very essential that when you are studying any regulatory thing, if you are not getting the meaning of the word और the sentences, don't take tension, go proceed, आगे बढ़िए, ऊपर अपने आप समझ में आ जाएगा। तो Livingstone Limited has paid VAT due from its recent quarterly returns as follows. Thirty June का रिटर्न सोलह अगस्त को लगाया, जबकि थर्टी जून का सात अगस्त लास्ट डेट है। थर्टी सितंबर का रिटर्न उन्नीस नवंबर को लगाया, उसका भी रिटर्न फाइलिंग डेट सेवेंथ नवंबर है लास्ट डेट। तो पहले आपने थर्टी जून का रिटर्न सोलह अगस्त लगाया, यानी कि यहां से एक साल चालू हो गया। अब आप एक साल के अंदर अगर फिर से डिफॉल्ट करेंगे तब पेनल्टी लगेगा, यहां पेनल्टी लगेगा, इस पे नहीं लगेगा, because यहां से आपने एक साल के अंदर फिर से गंडागोल कर दिया। बोल रहे हैं VAT return period for the quarter ended thirtieth June is seventh August. This was filed late on sixteenth August. This was the company's first default. So a surcharge period begins. This will end on the following thirtieth June. यहां पर पीरियड सात अगस्त से नहीं ले रहे, जून का रिटर्न जून के एंड से नेक्स्ट जून तक, तो तीस जून दो हज़ार तेईस से लेकर तीस जून दो हज़ार चौबीस तक। There is no default surcharge as this is the first time default. But आप इस पीरियड में जो सरचार्ज पीरियड है, VAT return period for the quarter September, फिर से आप डिले कर दिया। ये सरचार्ज पीरियड में आपका पहला डिफॉल्ट है। तो this was the company's first default in the surcharge period. The surcharge period is extended यहां से। अब ये अक्टूबर सितंबर का था ना, अब आपका सरचार्ज पीरियड सितंबर दो हज़ार तीस तक माने और एक साल बढ़ गया वहां से। As the first is the first default in the surcharge period, तो जो आपका ट्वेंटी सिक्स टू हंड्रेड है उसके आपको टू परसेंट देना है, कम से कम थर्टी तो देना ही पड़ेगा। अगर ये टू परसेंट कम भी आएगा तो भी थर्टी मिनिमम देना है। कोई पर एनम ये सब कैलकुलेशन नहीं है, सीधा अमाउंट के ऊपर दो परसेंट। अगर आप दूसरा बार फिर डिफॉल्ट किए, अक्टूबर के बाद आप मान लीजिए दिसंबर वाला फिर डिफॉल्ट कर दिया, अब दिसंबर वाला पे जो अमाउंट होगा प्लस पांच परसेंट, आप फिर डिफॉल्ट कर दिया थर्ड और फोर्थ, तो जो डिफॉल्ट करेंगे उसका दस और पंद्रह परसेंट प्लस मिनिमम थर्टी।
स्लैब याद करना है, एग्जाम में नहीं देगा, you need to remember. First bar default करेंगे सरचार्ज पीरियड में 2%, सेकंड बार डिफॉल्ट करेंगे 5%, थर्ड बार 10%, फोर्थ बार 15%। और जहां जहां डिफॉल्ट करेंगे वहां से 12 महीना नया नया गिनते जाएंगे। जब तक पूरा पाप नहीं धोएंगे तब तक गंडागोल चलते रहेगा। कोई बोलेगा क्यों गड़बड़ करेंगे ऐसा, अगर यूके में है, मान लीजिए कोई तकलीफ है फैमिली में कुछ भी, तो भी यार डीले क्यों करना है? अगर एग्जाम है तो डीले क्यों करना है पढ़ाई करने में? अगर एग्जाम है तो प्रॉपरली क्यों नहीं पढ़ेंगे? अगर ये सोचेंगे कि टैक्स ठीक से नहीं पढ़े, दूसरा सब्जेक्ट ऐसा ही होने वाला है, सेम स्टोरी होने वाला है। पढ़ाई पढ़ाई है, एग्जाम देना है तो उसके लिए पढ़ना पड़ेगा। 4-5 घंटे नहीं, डेली 2 घंटे, चाहे कोई भी आपका इस परिस्थिति हो, every day you need to study 2 hours. From the beginning when I started the class, from the beginning I will be starting 10th और 11th ऑफ सितंबर एफआर। आप अगर रेगुलरली नहीं पढ़ेंगे यही हाल होगा दिसंबर में जब एफआर एग्जाम देने जाएंगे। अभी तो एग्जाम्पशन मिल जाएगा, बाद में तो नहीं मिलेगा भाई, फिर टेंशन चालू होएगा। पढ़ाई, एग्जाम देना और कॉमन सेंस नॉलेज होना दो अलग-अलग चीज है। एग्जाम के लिए स्टूडेंट बनना पड़ता है। तो बोल रहे एक बार वहां गड़बड़ी करेंगे, एक साल तक सुधरना पड़ेगा, और गड़बड़ी करने के बाद गड़बड़ी बार बार करते जाएंगे, पेनल्टी जोर जोर का लगते जाएगा, लगते जाएगा, लगते जाएगा। 2%, 5%, 10%, 15%, 10 और 15 में मिनिमम 30 पाउंड तो लगेगा ही। आपने वैट रिटर्न जमा किया, उसमें गलती है, गलती गवर्नमेंट ने पकड़ा, आपने पकड़ा, किसी ने भी पकड़ा, गलती है, भूल के हो गया। Traders calculate their own VAT liability. HMRC have the power to make control visit your places. GST का बहुत सारा इंक्वायरी होता है। These powers allow them to enter premises, inspect document, take samples, everything. हमारे एक रिलेटिव के हुआ था, फ्लाई ऐश बनाते हैं, फ्लाई ऐश में कुछ रॉ मटेरियल यूज होता है, वो रॉ मटेरियल यूज करने से जीएसटी ज्यादा है, वो लोग नहीं दिखा रहा था, वो लोग बोलता है हम फ्लाई ऐश इससे बनाते हैं। गवर्नमेंट का सारा आदमी लोग आ गया, पकड़ के ले गया, पकड़ के मतलब पुलिस में नहीं, सारा वैट पूरा चार्ज किया, पूरा 4-5 साल का, क्योंकि they were not doing correct. Okay, so उनका राइट है कि आपके प्रीमाइसेस में आकर सब कुछ चेक कर सकते हैं। Errors on the VAT return may lead to standard penalties, जो आप पहले पढ़ चुके हो, स्लैब मेरे को नहीं याद है। However, no default interest will be charged if the error is below the de minimis limit and voluntarily disclosed by the taxpayer. बोलता है अगर आपका जो भी गलती है वो बहुत कम अमाउंट है और साथ में आपने गवर्नमेंट को स्वेच्छा से बता दिया है, तो इन that case penalty नहीं लगेगा। उसके लिए प्रोविजन बना है, इसके ऊपर क्वेश्चंस आता है। बोलता है fund एरर्स आपका found by the trader and disclose voluntarily. मेरा गलती मेरे को पता चला, मैं गवर्नमेंट को सरेंडर करके खुद ही बता रहा हूं, ठीक है। उसके अंदर अमाउंट कितना है, ग्रेटर ऑफ 10,000 और 1% ऑफ टर्नओवर सब्जेक्ट टू 50,000, दोनों में हायर, दोनों में ज्यादा अमाउंट का बात कर रहे हैं। Give me 1 second, just coming from washroom, 1 second. आपका जो वैट का पेमेंट है, जिसका प्रॉब्लम्स हुआ, जिसका डिफॉल्ट किए, उसके लिए बोल रहे हैं वो अमाउंट इन दोनों से ज्यादा है क्या? इन दोनों से या तो 10,000 या 1% of turnover whichever is higher greater, लेकिन subject to upper limit of 50। मान लीजिए आपका टर्नओवर 50 करोड़ है, तो 50 करोड़ का 1% तो 50,000 से ज्यादा होता है, तो 50 ही पकड़ना है। अगर आपका टर्नओवर का 1% 50,000 से कम है तो वो पकड़ना है उसको, और 10,000 में दोनों में हायर है।
अगर आपका जो डिफॉल्ट का अमाउंट है वो ये जो दोनों में हायर है उससे कम है, net error diminish limit include on the next VAT return, कुछ नहीं करना है, बस आप नेक्स्ट वैट में जोड़ जाड़ कर उसका पेमेंट कर दीजिए, कहानी खत्म। लेकिन अगर आपका अमाउंट ये जो लिमिट है उससे ज्यादा है, मतलब बड़ा ग-, घपला है, net error is greater than diminish limit, separate notification, separate notification default interest लगेगा। डिफॉल्ट इंटरेस्ट का जो वो जो स्लैब था, इंटेंशनली, डेलिबरेट, कंसील्ड, 100% 30, वही है, नया कुछ नहीं लिखा हुआ है, वही है, वो एग्जाम में दिया रहेगा। और अगर आपका अमाउंट ज्यादा है तब, और अगर आपने स्वेच्छा से बोला ही नहीं, गवर्नमेंट ने छानबीन करके सब पता लगाया आपका एरर का, issue assessment within 4 years of the relevant VAT period, लेकिन जानबूझ के छुपाया गया तो 20 साल तक गवर्नमेंट आपके पास जा सकता है, तो उसमें डिफॉल्ट इंटरेस्ट पेनल्टी लगेगा। और हो सकता है गवर्नमेंट बोले भाई आप नेक्स्ट रिटर्न में जोड़ के दे दीजिए। टैक्स पेयर गवर्नमेंट के अगेंस्ट में अपील कर सकता है, एचएमआरसी ट्रिब्यूनल में जा सकता है, जो इंडिया में भी होता है। यानी कि अगर आपने गलती की आप स्वेच्छा से बता दीजिए, लिमिट कमती है, कोई कुछ नहीं है, लेकिन अगर लिमिट के ऊपर है तो फाइन पेनल्टी इंटरेस्ट लगेगा, और आपने बताया ही नहीं, गवर्नमेंट ने पता लगाया, आप तो डंडा खाओ। Standard penalty for submission of an incorrect VAT return, standard penalty for submission of an incorrect VAT return, मतलब उसमें भी यहां पर भी जो स्टैंडर्ड पेनल्टी है वो लगेगा। स्टैंडर्ड पेनल्टी कुछ दिया तो नहीं है ये लोग, प्रोविजंस कहीं लिखा हुआ नहीं है आपका। Your firm P Limited has 4 new clients who have been struggling with the VAT administration and have now engaged the firm to prepare their VAT return. While preparing the client's return for this quarter, you have noticed the following errors in the return from the previous quarter. बोलता प्रीवियस क्वार्टर में ये सब गलती है, इतना एरर है, इतना टर्नओवर है। तो बोलता है for each of the business indicate whether they can correct with their own non deliberate errors on the next VAT return और वेदर सेपरेट डिस्क्लोजर is required. तो आप कंपेयर करिए डिमिनिश अमाउंट, वैट अमाउंट और 1% ऑफ टर्नओवर, 10,000 और 1% ऑफ टर्नओवर, तो 1% ऑफ टर्नओवर यहां पर 1500, तो वो तो उससे लोअर ही है, दोनों में मिला के 10,000 आएगा आपका। डिमिनिश 10,000 और 1% of turnover, whichever is high, 10,000, but your error is less than that, so included in the next VAT return, आपको सेपरेट डिस्क्लोजर में नहीं जाना है। यहां पर 10,000 और ये तो 10,000 से ज्यादा है, 30 लाख का 1% मतलब 30,000, 10,000 और 30,000 दोनों में higher, 30,000, this is lower than that, so this is also included in the next VAT return, even though greater than 10, but 1% of turnover से तो अंदर है ना। This is 35,000 और 10,000 हायर, लेकिन ये 35 के ऊपर है, 35 और 10,000 दोनों में higher 35, but the error is greater than 35,000, तो यहां पर तो सेपरेट डिस्क्लोजर करना आएगा।
This one 57,000 into 1% 57, but maximum 50, 50 और 10,000 दोनों में higher 50, but the error is greater than 50, तो यहां पर भी आपको सेपरेट डिस्क्लोजर्स करना है। तो ये दोनों में नहीं करना है, ये दोनों में करना है। 1% ऑफ टर्नओवर फर्स्ट वाला केस में 10,000 higher is 10, your error is less than 10,000, तो आपको नेक्स्ट रिटर्न में खाली बता देना है। 30,000 1% और 10,000 हायर 30, बट आपका एरर 30 के अंदर है, तो आपको नेक्स्ट रिटर्न में बता देना है। तीसरा केस में 35,000 और 10,000 हायर 35, लेकिन आपका एरर 35 से ज्यादा है, तो आपको सेपरेट डिस्क्लोजर्स करना होएगा। चौथा में केस में 50,000 50 और 10,000 हायर 50, लेकिन आपका एरर 50 से ज्यादा है, तो आपको सेपरेट डिस्क्लोजर्स करना है। डिफॉल्ट इंटरेस्ट तो ऊपर बोल रहे थे ना, ये यहां था, मैं भूल गया था। यहां पर बोल रहे थे कि अगर आपको normal standard penalty for submission of an incorrect VAT return, यहां पर maybe you can say that that is a default interest, मतलब आपने वैट का पैसा देरी से पे किया तो इंटरेस्ट लगेगा 3.25% पर एनम। पहले भी किए थे इंडिविजुअल में भी, कंपनी में भी, अगर आपने टैक्स बाद में पे किया तो इंटरेस्ट लगेगा 3.25% पर एनम, यानी कि आप दूसरे वैट रिटर्न में जोड़ तो लोगे, लेकिन वो पैसा आपको देना था पहले, आप अभी 4 महीना बाद दे रहे हो, तो आपको 4 महीना का एट the rate of 3.25% उस पर इंटरेस्ट देना होगा। कोई फाइन्स पेनल्टीज नहीं लगेगा आपका, खाली इंटरेस्ट लगेगा। A person, a taxable person may be charged default interest where HMRC raises an assessment or the taxpayer voluntarily discloses an error that exceeds the minimum limit. Interest runs from the date that the tax have been paid to the actual date of payment. A standard interest by HMRC is limited to, लेकिन यहां पर सब क्या लिखा हुआ है ध्यान दीजिएगा, बोलता है HMRC raised an assessment, तब the taxpayer voluntary disclosure exceeds the minimum de minimis limit, मतलब आपका 10 और 50 से ज्यादा है। Interest runs from the date of tax should have been paid to the actual date of payment, जब पे करना चाहिए था तब। Any interest charge is limited to a maximum of 3 year prior to the date of assessment voluntarily, यानी कि यहां पर ये जो डिमिनिश अमाउंट वाला केस है ना, ये वाला ये नहीं बोल रही, ये तो स्टैंडर्ड पेनल्टी है, वहां इंटरेस्ट का बात कर रहे हैं। इंटरेस्ट आपको पे करना है अगर आप वॉलंटरी, वॉलंटरली आप डिमिनिश अमाउंट से ज्यादा का टैक्स का गड़बड़ी की है, वॉलंटरीली है लेकिन डिमिनिश अमाउंट से ज्यादा है, या आपको गवर्नमेंट बोला तो उस केस में इंटरेस्ट है। जब आप डिमिनिश अमाउंट के अंदर गड़बड़ी की है तो इंटरेस्ट नहीं है, केवल पेनल्टी है। ये इंटरेस्ट तभी लगेगा जब बड़ा गड़बड़ी है, आपने स्वेच्छा से बताया तो भी, but this interest is payable when the big default और the government is saying.
और इंटरेस्ट 3.25% करीब है। H discovers an error in VAT return for the quarter this which had led to an underpayment of 54,100. H pays the outstanding on 7th March 23. दिसंबर 21 का पेमेंट कब तक करना है? फरवरी 2023 तक। क्वार्टर खत्म होने के बाद 1 मंथ 7 डेज। सो पेमेंट करना था दिसंबर 21 का फरवरी ट्वेंटी, सेवेंथ फरवरी 2022 तक। आपने पेमेंट किया सेवेंथ मार्च 2023, यानी कि एक साल एक महीना 13 मंथ्स का आपने डिले किया। इंटरेस्ट रेट 3.25% कर लगेगा। पेएबल इंटरेस्ट, इंटरेस्ट कितना पे करना पड़ेगा? तो आपका रिटर्न जो डिमिनिश अमाउंट के ऊपर है, because 50,000 और 10,000, हायर 50, डिफॉल्ट आपका एरर आपका 54 का है, so you are coming in that category, और आपको उसके ऊपर डिफॉल्ट इंटरेस्ट 13 महीना का एट the rate of 3.25% पे करना पड़ेगा। In addition penalties will apply, the precise percentage will depend upon Hemaj's behaviour. ये बिहेवियर पेनल्टी किसके ऊपर है? जो स्लैब है, concealment with deliberation, concealment without deliberation वगैरह वगैरह जो था 100%, 30%, 60%, वो स्लैब दिया रहेगा। और भी फाइन पेनल्टीज लगेगा डिपेंडिंग अपॉन आपने किस तरह से गवर्नमेंट के साथ माने मैनेज किया। अगर स्मॉल बिजनेस है तो रिटर्न साल में लगाना है, बोलता है महीना क्वार्टरली लगाना ही नहीं है, पेमेंट करना है। एनुअल अकाउंटिंग स्कीम बोलते हैं जिसको, एनुअल स्कीम में चले जाइए। इंडिया में भी होएगा, हमारे लिए तो नहीं है सर, हम तो क्वार्टरली लगाते हैं। Operation of the scheme, only one VAT return is submitted each year, but VAT payments must be made regularly. Payment करते जाना है हर क्वार्टर का, नेक्स्ट एक महीना 7 दिन के अंदर। रिटर्न आप एनुअली लगाइए, एनुअल अकाउंटिंग स्कीम बोलकर है छोटे लोगों के लिए, scheme for small businesses. The annual return must be filed within 2 months of the end of the return period. साल का रिटर्न 2 महीना के अंदर। The trader normally makes 9 monthly payments on account at the end of month 4 through to month 12 the year. Each payment is based on 10% of last year VAT liability or an estimate for a new business. यहां पर आप हर महीना पेमेंट क्या करेंगे? बोलता है ऐसा लोग चौथा महीना से 12 महीना तक पे करेगा। मतलब मान लीजिए आपका साल है जनवरी से लेकर दिसंबर, सो जनवरी फरवरी मार्च 3 महीना गया। अब आप अप्रैल से लेकर दिसंबर तक पेमेंट करेंगे हर महीना, और अब balance payment at normal due date, normal due date आपका 2 महीना बाद है। The trader normally makes 9 monthly payments in the account at the end of 4 month to 12 month. Each payment is based on 10% of the last year VAT liability. A balance payment or repayment is made when the return is filed the 2 महीना बाद। यानी कि टोटल पेमेंट आप 10 बार में करेंगे, हर महीना 9 बार, और उसके बाद रिटर्न फाइलिंग डेट के टाइम पे।
इसका फायदा यह है कि आपको रिटर्न एक ही बार लगाना है, less administration process, fixed monthly payments, आपको कोई एक्चुअल सेल वगैरह से मतलब नहीं है। Each month to submit return and make balancing payments, extra month आपको दो महीना एक्स्ट्रा मिल रहा है पेमेंट करने के लिए। Traders can join the annual accounting scheme if the VAT exclusive taxable turnover, VAT exclusive, VAT मिलाकर टर्नओवर नहीं, वैट को छोड़कर, including zero rated but excluding sales of capital assets. मान लीजिए मेरे यहां मैं कंप्यूटर बेच रहा हूं, वो वैट में नहीं इंक्लूडेड है, zero rated included excluding VAT जो सेल है वो थर्टीन लाख फिफ्टी के अंदर होना चाहिए। The traders VAT return must be up to date. आपने कभी डिफॉल्ट टाइम पे सब रिटर्न लगाया है। A trader must remain the scheme until the return the sale is greater than sixteen lakh. ये कहीं पढ़े थे क्या ये लिमिट? तेरह लाख पचास और सोलह लाख कहीं पढ़े थे? एनी एडमिनिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या भाई? एनीवेयर we studied? मेरे को भी एग्जैक्ट लाइन नहीं याद आ रहा है, लेकिन या तो कंपनी या एडमिनिस्ट्रेशन इंडिविजुअल का, जहां तक बात है इंडिविजुअल का, उसमें पढ़े थे कि अगर इंडिविजुअल का इनकम तेरह लाख पचास के अंदर है सेल्स रिसीट्स, तो उसको उतना ज्यादा कैलकुलेशन ये सब नहीं करना है, सीधा सीधी इतना अमाउंट पे इतना रेट से टैक्स दे दीजिए, इतना इनकम टैक्सेबल माना जाएगा। भूल गया हूं मैं, प्रोविजंस था। तो वैट का ये जो अमाउंट है छोटा बिजनेस के लिए वो सेम है जो इंडिविजुअल का नॉर्मल बिजनेस के लिए था। और जब तक आपका टर्नओवर सोलह लाख को क्रॉस नहीं करेगा तब तक आप ये मेंटेन करिए। नेक्स्ट बारह महीना में अगर आपका टर्नओवर सोलह लाख को क्रॉस करने वाला है तो आप ये स्कीम से बाहर आ जाइए। Patch accounts for VAT using the annual accounting scheme is VAT liability thirtieth April twenty twenty-two का थर्टी सिक्स, सो मई जून दो महीना थर्टीएथ जून तक उनको रिटर्न लगाना है। When Patch completes his VAT return shortly after the year end thirtieth April twenty-three, he calculates the VAT due for the year to be thirty-eight thousand. बोलता है कि थर्टीएथ अप्रैल के लिए उसका थर्टी सिक्स थाउजेंड था, लेकिन थर्टीएथ अप्रैल ट्वेंटी थ्री एक साल बाद जब उसने अपना वैट निकाला है इस साल का तो थर्टी एट आ रहा है, ये पिछले साल का ये इस साल का। State what payments Patch is required to make in respect of year ended April and when they will due. तो पहले इस साल के लिए वो चौथा महीना, मतलब आपका साल चालू हुआ था ये वाला दो हज़ार तेईस एंड वाला साल अप्रैल में, मई जून जुलाई अगस्त से, मई जून जुलाई अगस्त से आप पेमेंट करना चालू करेंगे। कितना? थर्टी सिक्स थाउजेंड का टेन परसेंट, 36,000 का 10% आप पे करेंगे अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, और उसके बाद जो बैलेंस पैसा 38 माइनस जो बच गया वह पे करेंगे अप्रैल खत्म होने के बाद मई, जून, जून एंड तक, बिकॉज पेमेंट का कहानी यही था। 9 monthly payments on account totalling 90%, because हर महीना 10-10% मतलब 90%, वो 90% आपको नहीं भी याद रखना है। 36,000 का 10% 3600। अप्रैल आपका ईयर एंडिंग है, अप्रैल मई से स्टार्ट होता है तो मई, जून, जुलाई 3 महीना हटा दीजिए, अगस्त से पे करेंगे। अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, 9 बार आप पे कर दिए। 9 बार पे करने के बाद आपका साल खत्म हो गया, 38,000 टोटल आया। 9 बार जो पे किए थे माइनस कर दिए, बैलेंस आप पे करेंगे अप्रैल 23 के बाद 2 महीना के अंदर, मतलब जून 30 तक। स्मॉल बिजनेसेस के लिए पेमेंट रेगुलरली होना है, लेकिन रिटर्न साल में एक बार लगाना है, रिटर्न साल में बार बार 4 बार नहीं लगाना है। और ऐसे अकाउंटिंग स्कीम रिटर्न पेमेंट तब करना है जब पैसा आएगा। अगर आपका क्रेडिट सेल बहुत ज्यादा है, स्कीम में चले जाइए, टैक्स नहीं देना पड़ेगा जब तक कस्टमर पेमेंट नहीं करेगा। इंडिया में भी होएगा कैश अकाउंटिंग स्कीम, हमको तो नहीं मालूम है यार, क्यों पढ़ने जाए, हम नहीं पढ़ा है, लेकिन होना चाहिए मेरे ख्याल से। क्या निशांत जी है क्या कैश अकाउंटिंग स्कीम?
नहीं सर, ये शायद से नहीं है।
नहीं पता है सर, मैं नहीं बोल सकता, बट मेरे को लगता है कि जहां पर मान लीजिए कोई का काम करते हैं और पैसा 7-8 महीना बाद आएगा, तो उसमें टैक्स कहां से देंगे, आपके पास पैसा ही नहीं आया तो। सेल हुआ, पैसा आएगा, लेकिन वो रूल ही है कि आपको पैसा 7-8 महीना बाद मिलेगा, तो आप कैसे टैक्स देंगे?
सर छह महीने के बाद अगर वो बंदा पेमेंट देगा तो वही आईटीसी नहीं उठा पाएगा। तीन महीने चार महीने, हाँ, वो, वो वन एटी डेज के बाद आता है तो आईटीसी रिवर्स होता है।
वो नहीं उठा पाएगा। अच्छा ठीक है, नहीं पता है सर, सॉरी। हाँ, तो कैश अकाउंटिंग स्कीम में यहां पर है कि operation of the scheme cash में आपको पैसा आएगा तब वैट देना है। VAT is accounted for based on cash receipts and payments rather than based on invoice issued or received. The tax point becomes the time of receipt or payment. बोलता है एडवांटेज क्या है, business selling on credit do not have to pay output VAT to HMRC until the payment is not coming in pocket. This gives automatic relief for impaired debts. मतलब बैड डेट का कोई सवाल ही नहीं है, पैसा आएगा तभी दे रहे, बैड डेट का क्या होएगा, इंपेयर्ड डेट बैड डेट कुछ नहीं होता यहाँ। Disadvantage, input tax cannot be claimed until the invoice is paid. This delays recovery of input VAT. मतलब मान लीजिए आपकी यहां पर सेल्स का पैसा तो देरी से आता है, लेकिन आप जो भी सामान खरीदते हैं उसका वैट आप पहले ही देते थे, वो भी आपको बाद में नहीं, वो आपको पैसा तुरंत मिल जाएगा। लेकिन अगर आप पेमेंट वाला स्कीम में जाते हैं और आप पेमेंट नहीं करते हैं सप्लायर लोग को, देरी से करते हैं, जब तक पेमेंट नहीं करेंगे इनपुट क्रेडिट नहीं मिलेगा। Not suitable for cash sales और zero rated businesses that would simply suffer a default in input tax recovery. जिसका जीरो रेटेड सप्लाई है उसका तो सेल पे टैक्स ही नहीं है, तो इनपुट पे जो टैक्स दिए वो वापस कब मिलेगा? जब आप इनपुट का पेमेंट करेंगे, नहीं क्या? तो उस केस में आप इस स्कीम में मत जाइए। आप तो इनपुट क्रेडिट में खरीदे, इनपुट क्रेडिट लीजिए, फटाफट गवर्नमेंट से पैसा लीजिए। Traders can join the cash accounting scheme if the VAT in exclusive turnover, वही लिखा है जीरो रेटेड कैपिटल एसेट छोड़कर थर्टीन लाख फिफ्टी के अंदर केवल कैश बेसिस में वही लोग जा सकते हैं, छोटे लोग, बड़े लोग नहीं जा सकते। The traders VAT return must be up to date and they must have no convictions for VAT offences in the last year. The traders VAT return must be up to date, वही ऊपर वाला कहानी। एनुअल स्कीम कैश स्कीम में कंडीशन सब सेम है। अगर आने वाला बारह महीना में सोलह लाख से ज्यादा होने वाला, आप कैश स्कीम में नहीं जा सकते। Complete the table below stating which of the following, मैं इसको ऐसे लिख देता हूं, same as small business scheme, ठीक है, जिससे कि आपको फिर से पढ़ना ही नहीं पड़े। ये सारा वही बात लिखा हुआ है जो ऊपर पढ़े थे स्मॉल बिजनेस स्कीम के लिए। तो बोला इसमें बोल रहे हैं किसको कैश बेसिस वाला में जाना चाहिए, बेनिफिट फ्रॉम कैश अकाउंटिंग किसको होएगा। Was limited is a company manufacturing mobile phone accessories which is sells to retail stores. Credit of up to two months is allowed for payment and Was Limited had to write off irrecoverable debts of forty thousand last year. तो इनको क्या कैश बेसिस स्कीम में जाना चाहिए क्या? मान लेते हैं इनका टर्नओवर थर्टीन लाख फिफ्टी के अंदर है। क्या भाई, रिटेल सेल है, कैश का पैसा तो तुरंत आ रहा है, हमारे जैसे है, सेल का पैसा तो आ रहा है। आप पेमेंट क्रेडिट दो महीना बाद करते हैं, आप कैश स्कीम में जाएँगे, इनपुट आपको दो महीना तक नहीं मिला, कोई कोई हाल में नहीं जाना है। नॉर्मल स्कीम ठीक है, कैश बेसिस नहीं ठीक है। यहां BB limited makes bread which it sells to small local shops. This is, this is a zero rated activity. Zero rated activity में आपका तो आउटपुट टैक्स है ही नहीं, तो इनपुट टैक्स पे करे नहीं करे उससे क्या मतलब है? चुपचाप से नॉर्मल स्कीम में रहिए, कोई हाल में आपको कैश स्कीम में नहीं जाना है। J owns a high street shop and sells directly to public. All sales are standard rated for cash.
इसके लिए आपका सेल तो कैश है, तो आपका जीएसटी तो अभी जाएगा। क्या भाई, किसको कैश स्कीम में जाना है? किसी को भी नहीं। ये हम लोग को फर्स्ट वाला में credit of two months payment allowed to customers कि अलाउड टू सप्लायर्स, मेरे को लगता है कस्टमर बोल रहा है, तो इसके अंदर तो कैश है, ये सप्लायर नहीं है, कस्टमर है। इसके अंदर तो कैश स्कीम में जाना उचित होगा। जब दो महीना बाद पैसा आता है, बिजनेस टू बिजनेस निशांत जी आपकी लैंग्वेज में, तो दो महीना बाद जब पैसा आएगा तभी टैक्स देंगे। लेकिन यहां पर जीरो रेटेड है, यहां पर कैश स्कीम में जाने का कोई फायदा नहीं है, और यहां पर कैश सेल है, कैश स्कीम में जाने का कोई फायदा नहीं है कि है कैश सेल है, कैश सेल का जीएसटी हमको उस समय देना ही है। और अगर हम कैश स्कीम में नहीं जाते हैं तो जो परचेजेस है उसका पेमेंट चाहे हम करें ना करें हमको क्रेडिट मिल जाएगा। और अगर हम कैश स्कीम में जाते हैं तो जो परचेजेस है उसका पेमेंट जब तक हम नहीं करेंगे तब तक हमको क्रेडिट नहीं मिलेगा। लेकिन यहां परचेजेस के बारे में कुछ बोला नहीं है, लेकिन पैसा हम लोग को सेल्स का पैसा तुरंत तुरंत मिल जाता है। तो थर्ड वाला केस में कैश स्कीम में जाएं कि नहीं जाएं? पैसा आ गया, आउटपुट टैक्स देना है, इनपुट टैक्स अगर हम पे करें ना करें तो भी मेरे को क्रेडिट मिल जाए, मान लीजिए ऐसा सोचें।
सर मेरे ख्याल से फर्स्ट वाले में जाना चाहिए, फर्स्ट वाले में कैश में जाना चाहिए। सेकंड वाले का तो आईटीसी हमको हंड्रेड परसेंट रिफंड हो जाता है, और थर्ड वाले में अक्रूवल ठीक है क्योंकि उसमें कुछ पेमेंट का हमारे पास डिक्लेरेशन है नहीं।
हाँ,
तो पहला कैश, दूसरा कैश अक्रूवल ठीक है, अब थर्ड भी अक्रूवल ठीक है।
एक्चुअली थर्ड वाला में ये लिखा नहीं है कि आपका सप्लायर के साथ किस तरह से पेमेंट होता है,
लेकिन रिटेल शॉप है तो हम लोग उसको अक्रूवल बेस्ड मान करके चलेंगे। ऐसे भी आईटीसी मिलना, वैसे भी आईटीसी मिलना है।
तो इसलिए नॉर्मली रखेंगे, है ना, ठीक है। पहला वाला यस, दोनों नो। बोलता है there will be no need for bad debts relief because cash basis चलेगा। इधर में तो जीरो रेटेड है, आपको इनपुट मिलेगा ही नहीं, आप कैश बेसिस जाएंगे तो काहे को, आप चुपचाप इनपुट फटाफट लीजिए। J already accounts for output tax on cash basis, registering for the cash scheme वो डिले रिकवरी ऑफ इनपुट अगर सप्लायर को देरी से देते, नहीं भी बोला तो, इसीलिए अक्रूअल बेसिस रखिए।
Flat rate scheme मतलब इनपुट का वैट नहीं मिलेगा, बस आउटपुट पे इस रेट से टैक्स दे दीजिए। इंडिया में है क्या ऐसा कुछ? खाली बस इस रेट से जीएसटी दे दीजिए, स्टोरी खत्म। ऐसा केस नॉर्मली तब होना चाहिए जब आपका जो भी सप्लायर है सब बी टू सी है, आपके लैंग्वेज में निशांत जी, उनको कुछ इनपुट मिलना नहीं है, हमको इतना मगजमारी क्यों करना है, इनपुट लेना, बस सीधा एक रेट से दे दीजिए, वो फ्लैट रेट स्कीम बोल रहा है। इंडिया में है कि नहीं मालूम नहीं है। Operation of the scheme, net VAT due, flat rate percentage applies to gross VAT inclusive, VAT inclusive total turnover inclusive of zero rated and exempt supplies also, सब कुछ जोड़ जाड़ कर, no input is recovered. The percentage varies according to type of trade that the business is involved in. The relevant percentage will be given in the question. VAT invoices issued as normal, standard rated, zero rated, no input VAT records need to be kept. The flat rate scheme can be used in conjunction with annual accounting scheme, but not the cash accounting scheme. आप एनुअल वैट पे करेंगे उसमें तो ये लग सकता है, लेकिन कैश के साथ नहीं जा सकता। However, the traders can request to apply the flat rate percentage to cash actually paid received rather than VAT inclusive turnover. ये क्या बोला? अगर आप कैश अकाउंटिंग स्कीम में जाते हैं तब तो ये स्कीम में नहीं जा सकते, ठीक है। लेकिन अगर आप कैश अकाउंटिंग स्कीम को भूल जाइए, आप नॉर्मली अपना एनुअल अकाउंटिंग स्कीम में, उसमें आप गवर्नमेंट को बोल सकते हैं कि जब मेरे को पैसा मिलेगा तभी मैं वैट दूँगा। The traders can request to apply the flat rate scheme to cash actually paid or received rather than VAT inclusive turnover. मतलब एनुअल अकाउंटिंग स्कीम में जो पैसा आपको मिला और दिए उसी पे आप वैट देंगे, जो ड्यू है वो नहीं, वो एनुअल अकाउंटिंग स्कीम में कर सकते। मेरे को ये समझ में नहीं आता, not in the cash accounting scheme फिर बोलने का क्या फायदा हुआ? जब बोल ही रहा है कि एनुअल अकाउंटिंग स्कीम में आप ये कर सकते हैं कि आप जो पैसा आया और गया उसी पे वैट देंगे, लेकिन बोल रहा है कि ये वैट इंक्लूसिव नहीं है, because ऊपर में जब आप एनुअल अकाउंटिंग स्कीम में फ्लैट रेट में जाएँगे तो सेल वैट इंक्लूसिव माना जाएगा, उस पर परसेंटेज लगेगा। यहां पर if you are in cash scheme then in that case you can't use. However, traders can request to apply the flat rate percentage to cash actually paid or received rather than VAT inclusive turnover.
मतलब एनुअल अकाउंटिंग स्कीम में भी जो पैसा मिले और दिए उसी पे, rather than VAT inclusive turnover. मतलब एनुअल अकाउंटिंग स्कीम में अगर आपका कोई क्रेडिट सेल था तो उस पर टैक्स नहीं लगेगा, लेकिन इसको ये लोग कैश स्कीम नहीं बोल रहे हैं, ठीक है। किसके लिए एडवांटेज है? एडवांटेज है less administration burden, possibly less VAT due. Check कर लीजिए आप किसमें लेस लगेगा। Conditions for the scheme, traders can join if the annual turnover वही इन द टैक्स ईयर, नहीं वही नहीं है, डेढ़ लाख, साढ़े तेरह लाख के बदले केवल डेढ़ लाख, जिसका टर्नओवर डेढ़ लाख के अंदर है। The trader must have no conviction, पहले कोई गलती नहीं की है। The trader can remain in the scheme until आपका दो लाख तीस के आगे नहीं बढ़ने वाला है आने वाले समय में। आपको जाना है कि नहीं आप चेक कर लीजिए, लोअर कहां आ रहा है, जहां लोअर आएगा आप उसी स्कीम में जाइए। In the year ended 31st December 2022, R Limited makes actual taxable sales one lakh twenty, VAT को छोड़कर, जबकि फ्लैट रेट में वैट को लेकर परसेंटेज निकालना है। R Limited also has some exempt supplies, the value of which is 10,000. The total purchases excluding VAT is 30,000, all of which are used for taxable sales. Calculate the VAT due for the year, the normal rate, the flat rate scheme 10.5%. Normal rate पे तो आपको 120 पे देना है और 30 पे मिलेगा, तो बेसिकली 120 माइनस 30, 90,000 पे एट the rate of 18% लगेगा, कहानी खत्म। अगर नॉर्मली करे तो 120 पे वैट लगेगा, 30 पे मिलेगा, 90,000 पे दोनों ही एक्सक्लूसिव वैट है, तो 90,000 पे at the rate of 20%, because वहां तो यूके में तो स्टैंडर्ड रेट 20% ही है। और अगर हम लोग ये फ्लैट रेट स्कीम में जाते हैं तो इनपुट वगैरह भूल जाइए, टोटल वन लाख थर्टी के ऊपर इंक्लूडिंग वैट, जो इंक्लूडिंग वैट सेल आएगा उसके ऊपर 10.5%, मतलब वन लाख थर्टी को पहले 20% बढ़ाएंगे, वो इंक्लूडिंग वैट बनेगा, फिर उसका 10.5%, अब इनपुट क्रेडिट नहीं मिलेगा। सो नॉर्मल में आउटपुट पे गया, इनपुट पे मिला, बैलेंस टैक्स हुआ eighteen thousand. Flat rate scheme में पहले इंक्लूसिव ऑफ सेल आपका सेल कितना है, एक्सपोर्ट सेल और वैट इंक्लूसिव सेल है ये। अब इसके ऊपर आपको वैट देना है 10.5%, इनपुट नहीं मिलेगा, तो ये तो कम आ रहा है, 18,000 के बदले 16,170, तो फ्लैट रेट स्कीम में वन आउट थाउजेंड एट थर्टी बच रहा है। तो इस ऑर्गेनाइजेशन को फ्लैट रेट स्कीम में चला जाना चाहिए। The organization having turnover less than one lakh fifty and in the coming 12 months not going to be greater than 230 can go into flat rate scheme. No input credit, nothing, सीधा सीधी VAT inclusive sale, including exempt sale, everything, सब पे सीधा सीधी परसेंटेज, परसेंटेज दिया रहेगा, अलग अलग इंडस्ट्री के लिए अलग अलग है। आपको उसमें कोई रिकॉर्ड्स वगैरह मेंटेन नहीं करना है, चुपचाप बस वैट दीजिए, कहानी खत्म।
And this is the last provision. Export करेंगे तो वैट नहीं लगेगा, इंपोर्ट करेंगे तो पहले वैट आउटपुट देना है, फिर आपको वैट इनपुट मिल जाएगा। स्टोरी इतना ही लिखा हुआ है। Impact of UK leaving the European Union. European Union से यूके निकल चुका है, कोई मतलब नहीं है। यूके का ट्रांजेक्शन इंडिया से हो, यूएस से हो और यूके में जर्मनी से हो, माने यूरोप में जर्मनी से, कोई फर्क नहीं पड़ता, सब अलग है उसके लिए। As a result, the UK leaving the European Union, there is no difference between VAT transaction with European Union country और इंडिया यूएसए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये ऐसे ही लिखा हुआ है। An exam question will not specify whether an overseas transaction is with a country within European Union or outside Europe, कोई फर्क नहीं पड़ता है भाई। Supply of goods और from overseas, supply of goods export किए, नो वैट, जीरो रेटेड। इंपोर्ट किए, पोस्टपोनिंग अकाउंटिंग, क्या करना होगा, जो इंपोर्ट किए उस पे आउटपुट वैट 20% दीजिए और फिर वही आउटपुट वैट को इनपुट वैट क्लेम कर लीजिए। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है आउटपुट वैट ज्यादा दिए, इनपुट वैट पूरा नहीं मिलेगा। इंडिया में भी पहले तो था, अभी नहीं है कि मालूम नहीं है यार, इसको रिवर्स चार्ज बोलते थे इंडिया में। क्या निशांत जी ध्यान है?
सर रिवर्स चार्ज का मतलब है कि जैसे इनपुट हम लोग जो है सो सप्लायर को ना दे करके गवर्नमेंट के ऊपर लायबिलिटी आता है और फिर वही इनपुट टैक्स जो है सो हम गवर्नमेंट को दें और फिर जब हम लोग गुड्स अपना सेल करेंगे, वही नहीं जरूरी नहीं वही गुड्स कोई भी दूसरा गुड्स, तो उसको एज इनपुट टैक्स हम लोग क्लेम कर लें, वो रिवर्स।
हाँ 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 हाँ, माने पहले दो फिर लो।
हाँ,
तो हम लोग 2016-17 में जो मैं अपने ही कंपनी को रेंट देता था, पहले देता था फिर लेता था, अभी ऐसा नहीं करते हम लोग।
अकाउंट्स एडजस्टमेंट से होता है, इनपुट, इनपुट डेबिट करके फिर आउटपुट क्रेडिट साइड
हाँ हाँ हाँ, यस, तो ये लोग अभी भी वैसा चला रहे हैं। Although the postponement import VAT accounting rules are not compulsory, it should be assumed that they apply to all import of goods in the exam. वहां पर भी कुछ चेंजेस आया होगा, बोलता आपके एग्जाम के लिए आप ये समझ के चलिए इंपोर्ट पे ड्यूटी देना है और उसके बाद वापस मिल जाएगा। सप्लाई ऑफ सर्विसेज सेम कहानी है। सप्लाई ऑफ सर्विसेज अपने supply, supply of services to और from business overseas. Place of supply is where customer business is situated. मान लीजिए मेरे पास क्लास में कोई जन यूके से पढ़ रहा है, तो मैं कैलकाटा इंडिया से सप्लाई किया हूं, लेकिन कस्टमर कहां है, यूके में है। Place of supply is where customer business is situated. UK VAT registered customer must account for VAT output on the supply, that is account for output VAT can recover as input VAT. मतलब अगर आप यूके से हैं, मान लीजिए मैं यूके से हूं और मैं इंडिया में आप लोग को क्लासेस दे रहा हूं, तो सप्लाई ऑफ सर्विसेज हुआ, तो place of customer outside India है, तो ये लोग मान रहे हैं आप मेरे को फॉरेन करेंसी दिए होंगे यूके में, तो आउटपुट that दीजिए, इनपुट क्लेम कर लीजिए। But overseas VAT registered customers Overseas VAT registered customer, ये क्या हुआ? UK VAT registered customer, overseas VAT registered customer, माने
इंडिया का कस्टमर और किसी दूसरे कंट्री का कस्टमर।
नहीं, लेकिन ये बोल रहा है यूके कस्टमर का registration, UK VAT registered, overseas VAT, ये वाला यूके का कस्टमर है।
मतलब यूके में हम लोग डीलर हैं और यूके के किसी वैट रजिस्टर्ड डीलर को सामान सेल कर रहे हैं, सर्विस सेल कर रहे हैं और हम लोग यूके में
हाँ, तो UK VAT registered supplier will not charge UK VAT on the supply as it is outside. अच्छा भाई, माने यहाँ पर बात ये हो रहा है कि मान लीजिए आप यूके में हैं, आप मेरे को पढ़ा रहे हैं, तो आप सर्विस मेरे को इंडिया में दे रहे हैं और मैं इंडिया में रजिस्टर्ड हूँ, तो आपको वैट चार्ज करना ही नहीं है, देने लेने का बात ही नहीं आएगा।
आउटसाइड ऑफ the scope.
लेकिन अगर आप यूके में हैं और आप मेरे को इंडिया में सर्विस दे रहे हैं, लेकिन मेरा रजिस्ट्रेशन नंबर यूके से है, क्यों है मालूम नहीं है भाई, मेरा वैट रजिस्टर्ड यूके से है, तो आपको एक बार आउटपुट वैट देना है, फिर इनपुट क्लेम कर लेना है। सोच रहे हैं?
नहीं सर, जैसे जैसे मान लीजिए इंडिया में हम लोग हैं, अब मान लीजिए आप यूके के हैं लेकिन आप एक एक सिटीजन हैं, ठीक है, मतलब बी टू सी ट्रांजेक्शन है, तो मेरा इंस्टीट्यूट में लंदन का बच्चा पढ़े चाहे इंडिया का बच्चा पढ़े, हम तो उसको इंडिया का ही मानेंगे, बी टू सी ही मानेंगे, और बी टू सी मानेंगे तो फिर हम उससे लोकल जो मेरा वैट वैट है, मतलब जीएसटी है, वो वाला हम चार्ज करेंगे।
हाँ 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 हाँ
हाँ, अगर हम लोग लंदन की किसी कंपनी को अगर सर्विस प्रोवाइड करते हैं, कॉर्पोरेट सर्विस, तो उस केस में हमारा बी टू बी ट्रांजेक्शन बनेगा, तो फिर हम लोग उसको एक्सपोर्ट डिक्लेयर करेंगे, क्योंकि बी टू सी में हम लोग एक्सपोर्ट डिक्लेयर कर ही नहीं पाएँगे।
हाँ
लेकिन उसमें से भी एक प्रावधान है कि अगर ये प्रूफ हम करा पाए कि सर्विस जो है वो उसके प्रीमाइस में हो रहा है, ये प्रूफ अगर हम करा पाए तो फिर जाकर के हम लोग एक्सपोर्ट मानेंगे तब भी जब भी हम लोग B to C custom B to B to C कर रहे हैं तब, और अदरवाइज नहीं तो हम लोग मानेंगे कि हम लोग इंडिया में है और इंडिया में ही सर्विस सप्लाई हो रहा है, चाहे वो बच्चा कहीं का भी हुआ है, हम लोग उसको यहाँ
हाँ हाँ, बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग नहीं हो जा रहा है? <laughs> सिंपल भाषा में क्या बोले इसको, दो लाइन में।
दो लाइन इसमें दो हम बोले सर,
हाँ बोलिए ना।
हाँ दो लाइन में है। जैसे हम अगर यूके में, हम यूके रजिस्टर्ड पर्सन है, ठीक, अब हमारे पास दो टाइप का दो टाइप का कस्टमर आएगा। एक जिसको हम लोग बिजनेस बोलेंगे, मतलब डीलर है, उसको अगर हम लोग बिल काट के दे रहे हैं तो फिर हम चेक करेंगे कि अगर यूके का है वो बंदा तो हम लोग उसको बोलेंगे लोकल है, मतलब विद इन द कंट्री, तो हम लोग वैट चार्ज करेंगे।
करेंगे। अगर यू इससे बाहर है, यूके से बाहर है, तो उस केस में फिर हम लोग जैसे एक्सपोर्ट मानेंगे। लेकिन अगर हम लोग उसको जो भी कस्टमर है वो अगर एक, एक सिटीजन है, मतलब ह्यूमन भी है, आदमी है वो, तो उस, उस कंडीशन में देखेंगे कि अगर वो यूके का है, यूके के बाहर का है, इररेस्पेक्टिव हम लोग उससे चार्ज करेंगे। मतलब जो वैट वहाँ का होगा वो ट्वेंटी परसेंट वो हम लोग चार्ज करेंगे, क्योंकि हम लोग प्रूफ नहीं कर पाएँगे। लेकिन इसमें एक छोटा सा एक्सेप्शन है कि सर्विस में, गुड्स में नहीं, सर्विस में अगर ये प्रूफ कर पाए वो कस्टमर कि, या हम लोग प्रूफ कर पाए कि कस्टमर को हम लोग जो सर्विस दे रहे हैं वो कस्टमर आउटसाइड the UK है, तो फिर हम लोग जो है सो उसको एक्सपोर्ट डिक्लेयर कर सकते हैं। अदरवाइज अभी देखिए ना सर, जैसे हम दुबई में बात कर रहे हैं तो वहाँ पे इतना सारा सुपरमार्केट है, वो वहाँ पर कौन सा कंट्री का आदमी आके सामान परचेज कर रहा है, सर्विस ले रहा है, कोई मतलब नहीं, झूला है, बहुत सारी चीजें हैं, तो कहाँ का कंट्री का कोई मतलब नहीं, वो क्या करता है फाइव परसेंट वैट वहाँ पे फाइव परसेंट चार्ज कर रहा है। वही चीज है, बी टू बी है तो एक्सपोर्ट डिक्लेयर करेंगे, बी टू सी है तो हम लोग वैट नॉर्मल चार्ज करेंगे, वही यहाँ पे भी सर।
एग्जाम के लिए ऐसा नहीं सोच के सिंपल मैं ऐसा बोलूंगा, इस लैंग्वेज पे ध्यान दीजिए कि बोल रहे हैं कि अगर आप जिसको सर्विस डिलीवरी दिए हैं वो सर्विस लेने वाला जो कस्टमर है वो यूके रजिस्टर्ड कस्टमर है, तो आप आउटपुट वैट दीजिए, बाद में इनपुट क्लेम कर लिया जाएगा, वो पर्सन इनपुट वैट क्लेम कर सकता है। लेकिन आप सर्विस जिसको दे रहे हैं, जो कस्टमर है, वो अगर यूके रजिस्टर्ड कस्टमर है ही नहीं, ओवरसीज वैट रजिस्टर्ड, ओवरसीज मतलब यूके के बाहर का, तो आपको वैट लेना ही नहीं। सीधा बात समझे ऐसा? Because language तो यही बोल रहा है ना, यूके रजिस्टर्ड वैट कस्टमर, तो भाई आउटपुट वैट दो। लेकिन अगर यूके के बाहर का रजिस्टर्ड कस्टमर है तो आपको सर्विस उसको दिए हैं तो आपको आउटपुट वैट देना ही नहीं। ठीक है ना? सिंपल बात, सीधा सीधी। अभी बोल रहे A limited, a UK manufacturing company making standard rated goods, has the following information for the quarter to thirtieth September. Sale to UK, sales to USA, raw material and expenses, material from USA, accountancy services from Japan. All purchases are standard rated, all figures. Calculate VAT due for the quarter. तो हम लोग बोलेंगे पहले तो हम लोग सेल्स इन यूके किए, उसमें ये वैट इंक्लूसिव है कि एक्सक्लूसिव है? ये सब सेल क्या है, इंक्लूसिव है कि एक्सक्लूसिव है? All purchases are standard rated, all figures exclusive VAT बता दिया है, यानी कि वन लाख फिफ्टी पे ट्वेंटी परसेंट जाएगा, और ये जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है उस पे क्या होएगा?
Zero percent.
Zero, because export किए हैं इंडिया के बाहर, माने कंट्री के बाहर कोई टैक्स नहीं है। अब इनपुट किस पे किस पे मिलेगा? ये जो परचेजेस किए हैं इस पे मिलेगा थर्टी फाइव थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट इस पे मिलेगा। मटेरियल्स फ्रॉम यूएसए।
आउटपुट इनपुट दोनों।
पहले आप आउटपुट बोलकर इसके ऊपर ट्वेंटी परसेंट दीजिए, फिर आप ले लीजिए। लेकिन ये करना होगा यूके, because ऊपर तो यही लिखा है कि बहुत सारा आइटम पे नहीं है, लेकिन आप एग्जाम में मान के चलिए सभी मटेरियल पे आप पहले देंगे फिर लेंगे, मतलब पॉकेट से कुछ नहीं लग रहा है। पहले फाइव थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट आउटपुट, फिर फाइव थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट इनपुट, इसका क्या होएगा?
टेन चीज होगा सर, ये इम्पोर्ट है, इम्पोर्ट है ये भी।
है? इंपोर्ट है, लेकिन कौन इंपोर्ट कर रहा है?
अपना कंपनी।
कस्टमर कहां का है?
स्पेन का, यूके का, स्पेन यूके के बाहर है।
नहीं, सप्लायर यूके का है, सॉरी सप्लायर स्पेन का है। आप परचेज कर रहे हैं services from Spain, you are from UK. जो ऑर्गेनाइजेशन का क्वेश्चन दिया है वो ऑर्गेनाइजेशन यहां कस्टमर है, अंबर लिमिटेड। तो कस्टमर अगर यूके का है तो हमने क्या बोला, भैया आउटपुट वैट लिखिए फिर इनपुट वैट ले लीजिए, यानी कि सर्विसेज के ऊपर भी आप ट्वेंटी परसेंट दीजिए और ट्वेंटी परसेंट ले लीजिए,
हाँ, वही आज किया।
यानी कि ये दोनों पे आपको पहले ट्वेंटी परसेंट आउटपुट लेना है फिर ट्वेंटी परसेंट इनपुट भी ले लेना है। अल्टीमेटली आपका पॉकेट से पैसा कुछ नहीं जाएगा। तो आपका नॉर्मल सेल जो यूके में हुआ, जो यूएसए में एक्सपोर्ट किए उड़ा दिए, ये दोनों पे पहले ट्वेंटी परसेंट आउटपुट वैट जोड़ दिए और फिर दोनों पे इनपुट वैट भी ले लिया हम लोग, मतलब हमारा कोई नुकसान नहीं हुआ। लेकिन सिंस हम यूके के रजिस्टर्ड कस्टमर है तो हम आउटपुट वैट इनपुट वैट कर लेंगे इंपोर्ट के केस में, सर्विसेज के केस में, मटेरियल के केस में, because हम यूके से हैं, बाहर के हैं तो हम यहां का रूल थोड़ी ना लगाएंगे। मान लीजिए इंडिया का आदमी स्पेन से सर्विस लिया, उसका यूके में कहां से बात होएगा, कोई मतलब ही नहीं है ना। तो वो जो कहानी लिखा उसका कोई मतलब, सीधा सीधी मतलब है आप यूके में हैं तब आप यूके का रूल लगाएंगे ना, आप यूके के बाहर है तो आपको क्या मतलब है इंडिया यूएस के सब में क्या हो रहा है। तो उस केस में आपका अगर डिटेल में जाएंगे, जो आप निशांत जी बोल रहे हैं कि दुबई में आदमी कहीं से भी आया पांच परसेंट दो, वो कहानी चलेगा। लेकिन यहां पर तो हम लोग को एग्जाम के लिए समझना है तो सिंपल बात है, सेल पे टैक्स नहीं है, इंपोर्ट पे आप अगर यूके से हैं तो आप इंपोर्ट पे आउटपुट टैक्स दीजिए, इनपुट ले लीजिए सर्विसेज के लिए, मटेरियल के लिए। अगर आप यूके से है ही नहीं तो इनपुट टैक्स वगैरह मिलेगा कहां से आपको?
इतना ही ओवरसीज बताया और कुछ नहीं बोला है, सिंपल बात। लेकिन बहुत बार ओवरसीज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछता है, स्टूडेंट कंफ्यूजन में आ जाता है, जबकि बात को समझना है, कंफ्यूजन कुछ नहीं है यहां पर। नीचे लिख दिया है यूएसए से खरीदे तो माने सेल किए वैट नहीं लगेगा, और जो यूएसए से खरीदे हैं और जो स्पेन से सर्विस लिए हैं, हम लोग यूके कस्टमर हैं तो हम लोग आउटपुट और इनपुट दोनों कर लेंगे। ध्यान से मेरे को यह बोलना है कि सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अगर आप रिटर्न डिफॉल्ट करेंगे तो एक डिफॉल्ट पे कोई चार्ज नहीं है, उस डिफॉल्ट पीरियड में नेक्स्ट एक साल डिफॉल्ट करेंगे दो परसेंट, पांच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट। अगर आप बाद में रिटर्न पे कर रहे हैं डिफॉल्ट करने के बाद वगैरह ऐसा, वो डिमिनिश अमाउंट के ऊपर है, सो 3.25% आपको इंटरेस्ट पर एनम पे करना है। स्मॉल स्कीम में जा सकते हैं आप, सीधा एक साल में रिटर्न लगाइए, एक साल खत्म होने के बाद दो महीना बाद पेमेंट आपको करना है, हर चौथा महीना से बारहवां महीना तक बैलेंस जो बचेगा वो बैलेंस, उसके अंदर one, eh, ten percent of the last period. आप कैश स्कीम में जा सकते हैं कि कैश स्कीम के अंदर आपको जब पैसा आएगा जाएगा तभी आपको वैट देना और इनपुट मिलेगा। उसमें वही लोग को जाना चाहिए जिनके पास सेल का पैसा बाद में आता है, because then in that case आप डेफर कर सकते हैं जब तक आपको टैक्स पे करना है। फिर उसके बाद इनवॉइस के अंदर डिटेल वगैरह क्या होना चाहिए और डिमिनिश अमाउंट क्या था, which is 10,000 और 1% of turnover whichever is higher, but maximum 50। तो डिमिनिश अमाउंट के अंदर डिफॉल्ट किया है, स्वेच्छा से बता दिया, गलती बता दिया, तो नेक्स्ट बार आप रिटर्न में जोड़कर वो पैसा दे दीजिए, कोई चार्जेस नहीं है अलग से। और अदरवाइज अगर आपने डिफॉल्ट वगैरह किया, बताया नहीं, छुपाया है, तब तो वो स्लैब है जो एग्जाम में दिया रहेगा। अगर आप एक्सपोर्ट वगैरह इंपोर्ट में एंगेज्ड है, एक्सपोर्ट पे जीएसटी नहीं है, वैट नहीं है, इनपुट के ऊपर अगर आप यूके में है तो आउटपुट टैक्स देकर इनपुट ले लीजिए। अगर आप यूके के रजिस्टर्ड कस्टमर नहीं है तो उसका कहानी भूल जाइए। वैट रिटर्न क्वार्टरली लगाना है, पेमेंट भी क्वार्टरली करना है, हर क्वार्टर खत्म होने के बाद एक महीना सात दिन के अंदर। That is you can say VAT administration. कुछ ज्यादा कुछ नहीं है, बट फिर भी जो भी है वो ध्यान तो रखना होगा ना, नहीं तो एग्जाम में कैसे करेंगे। मान लीजिए अभी ध्यान है, फिर दो दिन बाद भूल जाएंगे। इसका मतलब ये नहीं कि हम लोग बेवकूफ हैं, ये ऐसा चीज है जिसको एक बार, दो बार, तीन बार देखना पड़ेगा। Otherwise how you will get the confidence that you will be able to remember. कोई दिमाग का बात नहीं है किसी के लिए भी, ना इधर मानव, ना इधर पायल, ना इधर एनीबडी। और ऐसा हर सब्जेक्ट में कुछ ना कुछ होता है जो आपको ध्यान रखना पड़ता है। नहीं ध्यान रखेंगे तो आप सम्स नहीं कर पाएंगे। मतलब इसका एक ही इलाज है, practice. If you don't practice you can't do that.
अब मान लीजिए आप पेपर टेस्ट जब लूँगा, जब टेस्ट देंगे तो टेस्ट देने के बाद आपको फीलिंग आएगा मेरा गड़बड़ी कहाँ कहाँ पर है। तो अगर हम लोग बहुत ज्यादा देर से प्रायोजित टेस्ट लेंगे ना, तो इन that case उसका पर्पस फुलफिल नहीं होएगा। मान लीजिए आपका एग्जाम नेक्स्ट वीक नहीं, उसके नेक्स्ट वीक फ्राइडे को होता, you are giving F R exam, then we can take next week test Thursday Friday, क्योंकि आपके पास फिर से सात दिन बाकी है। लेकिन अभी हम लोग को मैक्सिमम संडे मंडे ट्यूसडे, उससे आगे नहीं। तो हम लोग फाइनल नहीं कर पाए कब टैक्स लेना है, टेस्ट कब लेना है, और सभी को टेस्ट देना है, एग्जाम देने वाले नहीं है, एग्जाम्पशन लेने वाले। अरे भाई देख तो सही क्या आता है, मान लीजिए देना ही पड़ जाए, मान लीजिए वो लोग बोले एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, क्या करेंगे आप? ये सब कहानी मैं बनाया हूँ, कहीं बना हुआ नहीं है। मैं पहले से ही सोच के रखा था कि आप लोगों को समझाना क्या है, क्योंकि कोई कोई जन को होगा एग्जाम फॉर्म भरने के बाद भी एग्जाम्पशन लेने का मन है, तो भाई बता तो नहीं है ना मेरे को, थोड़ी ना वो बता पाएगा, इंडिया वाला टीम नहीं बता पाएगा। जितना हम सोचते हैं उसके तो सोच ही नहीं पाते यार। जब वो निकाला स्कीम की एग्जाम्पशन, तो सबसे पहले हम उनको बोला कि पुराना वाला का क्या होएगा, उसका भी कहानी बताइए सबसे पहले। अपने जो पूछते हैं बोलते हैं वो थोड़ा अलग होता है। सो नॉर्मली इसीलिए क्या मानेंगे नहीं मानेंगे, आप मन में डिस्काउंट करके रखिए, एग्जाम देना पड़ेगा, because no point wasting money. हाँ, अगर प्रिपरेशन बहुत ही खराब है तो इन that case exam देके भी तो पास नहीं होने वाले हैं, तो बात अलग है यार। लेकिन निशांत जी और पायल उतना जोर का प्रिपरेशन खराब नहीं है, तो एक बार मन में ये डिस्काउंट मत करना, एग्जाम्पशन ले लेंगे भाई, क्योंकि पैसा वेस्ट हो सकता है ना, ठीक है ना। तो कब टेस्ट लेना है?
Yes sir.
Sunday इसलिए because you all are free.
Monday और Tuesday.
Sunday इसलिए बोल रहे because Nishant है, पायल है, वर्षा है, ये लोग का ऑफिस रहता है ना, तो संडे ये लोग टेस्ट देगा तो ऑफिस वगैरह नहीं है, शांति से दे पाएगा। अदरवाइज मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है। अलग अलग सबको नहीं मिलेगा, एग्जाम भी अलग अलग दिन दे देंगे, नहीं सर, एक ही दिन, एक ही time. You need to be ready at that time to give the answer in three hours. तो क्या भाई कौन सा टाइम सेट करिए, बोलिए भाई, फिक्स करिए जिससे आगे बढ़े फिर। तो फिर संडे ही रहने दे रहे हैं, संडे नौ बजे। I will send the paper at nine, you will submit by twelve. बाद में सबमिट करने से नहीं चलेगा, ठीक है? आगे बढ़ते हैं। सॉरी प्रियोजीत आपका बात नहीं मान रहे क्योंकि रीजन बोलिए, कौन क्या बोल रहा था? पायल जी बोलिए।
हाँ सर पायल, हाँ सर संडे में इवनिंग में ले सकते हैं।
हाँ ले सकते हैं, संडे इवनिंग में कोई दोस्त से मिलने जाएँगे, मूवी जाएँगे, कुछ करेगा यार, हमको क्या प्रॉब्लम है।
नहीं सर, अभी अभी कौन सा मूवी एग्जाम आ रहे हैं।
<laughs> नहीं, लेकिन संडे
सर अगर इवनिंग में लेंगे तो अच्छा ही होगा।
अच्छा ठीक है,
एक्चुअली क्या है, मेरा एग्जाम की वजह से बहुत बैकलॉग हो गया था ना, मतलब रिवीजन का टाइम भी नहीं मिला।
अच्छा
अभी भी मतलब अ, पूरा लास्ट का वो एडमिनिस्ट्रेशन कॉर्पोरेट वाला वो भी खत्म नहीं हुआ।
अच्छा, कोई बात, वो सब याद करना है सर, कोई ज्यादा उसमें बुद्धिबाजी कुछ नहीं है, टेंशन मत लीजिए, ये बोल रहे हैं।
सर जो पढ़ रहे हैं पीछे से निकल रहा है सर।
<laughs> तो संडे कितना बजे शाम को?
मतलब डेट वगैरह का तो याद ही नहीं रह पा रहा।
जब आप पेपर करेंगे ना तो आपको ये समझ में आएगा कि क्या चीज भूल रहा है, और जब आप पेपर करेंगे तो आपको दिखेगा कि मेरा सौ में साठ सत्तर नंबर तो आ जा रहा है। आप करेंगे, देखिए आपका आएगा, हमको मालूम है, विश्वास है आपके ऊपर हमको।
यस सर, सर अगर शाम को लेंगे तो भी अच्छा ही होगा।
हाँ हाँ ठीक है, कितना बजे आप लोग बोलिए, बट टाइम फिक्स रखना पड़ेगा, पांच बजे, छह बजे, सात बजे। हमको कुछ करना नहीं है, हमको खाली आप लोग को मेल करना है। आप अपना आंसर तीन घंटा में करके कोई भी चीज रेफर करे बगैर वर्ड फाइल एक्सेल फाइल में देंगे। जो पार्ट ए और बी है उसका answer one A two C three D जो भी होगा एक्सेल फाइल में लिख देंगे, वन से लेकर थर्टी तक क्वेश्चन और उसका आंसर नंबर हो गया। और जो पार्ट सी है उसका कैलकुलेशन अगर है तो एक्सेल में, थ्योरी है तो वर्ड फाइल में लिख कर देंगे। कुछ करना नहीं है, आप लोग को रेडी होना है बस। पांच बजे शाम को संडे फाइव ओ क्लॉक चलेगा?
यस सर, बाकियों को भी
वही इसीलिए तो हम सबसे पूछ रहे हैं यार, जो लोग क्लास में उन्हीं से पूछ सकते हैं, जो नहीं है उनसे कैसे पूछे। संडे फाइव ओ क्लॉक लॉक, ठीक है।
Okay sir.
अब जो पेपर हम लोग सॉल्व कर रहे थे उसी पेपर में जा रहे हैं, उसमें दो ठो क्वेश्चन बाकी है हम लोग का। सिंस ऑलरेडी पेपर बहुत बार खोला हुआ है तो लेफ्ट हैंड साइड में ACCA tax specimen already दिख जाएगा। Tax UK past and practice exams, tax UK specimen, हम लोग इसमें thirty one, thirty two, thirty two तक कर चुके हैं।
32 तक कर चुके हैं, तो हम लोग करना है सीधा सीधी 33 ऑनवर्ड्स, 33 नंबर। या तो इंडिविजुअल या कंपनी का कंप्यूटेशन होएगा, जिसका भी होए भाई। बोल रहा है this scenario relates to two requirements, इसके बेसिस पे दो क्वेश्चन है। On 6 April 2022 Simon commenced equipment employment, मतलब इंडिविजुअल का कंप्यूटेशन है, employment income, business income, capital gain, जो भी होगा सब जोड़ जाड़ कर निकालना है। On 6 April 2022 Simon commenced employment with E company. On 1 January 2023 he commenced his partnership with Art, preparing accounts to 30th April. मतलब पहले वो कहीं पर जॉब कर रहा था, उसके बाद 1 जनवरी से पार्टनरशिप में ज्वाइन किया और अकाउंट्स बनता है 30th अप्रैल को। The following information is available for the tax year 22-23. Employment during the tax year 22-23, Simon was paid a gross salary of 24,250. Salary income में ये जुड़ जाएगा। Throughout the tax year 22-23, E Limited provided Simon with living accommodation. The company had purchased the property in 2010 for 89,000 and it was valued at one lakh forty-three thousand on 6th April 2022. The annual value of the property 4,600. The property was furnished by E Limited during March 2022 at a cost of 9,400. The living accommodation is not job related. मतलब कोई सिक्योरिटी गार्ड ये सब नहीं है कि भाई उसके लिए लिविंग एकोमोडेशन जरूरी है। तो ये गाड़ी घर का वैल्यूएशन करना है। क्या पढ़े थे हम लोग? Annual value of the house जो सब में दिया रहेगा 4600, लेकिन घर का वैल्यू एक लेवल की बियॉन्ड अगर होएगा तो इन that case,
तो 75,000 के ऊपर में भी।
और घर 7 साल पुराना होना चाहिए, नहीं क्या?
हाँ,
तो यहां पर 2010 में घर खरीदे और 2022 चल रहे, तो 7 साल पुराना, 6 साल था क्या? नहीं याद है मेरे को, लगता है 7 साल, 6 इयर्स श्योर, ठीक है, मे बी,
छह साल। सिक्स इयर्स होने से मार्केट वैल्यू लेते थे। हाँ सर, याद है।
ठीक है, ठीक है, तो 6 ईयर से ज्यादा है भाई, तो यहां पर मार्केट वैल्यू हम लोग लेंगे 1,43,000, उसमें से हम लोग 75,000 माइनस करेंगे, बैलेंस के ऊपर कितना जोड़ेंगे? 2% था मेरे ख्याल से।
2% है।
ये चीज यहां टैक्स रूल्स में दिया रहता है, टेंशन नहीं है मेरे ख्याल से, मेरे को जहां तक ध्यान आ रहा है।
नहीं सर, नहीं है, कॉर्पोरेशन टैक्स।
नहीं आता है। हाउस का वैल्यूएशन का प्रोविजंस नहीं दिया रहेगा, जो 75,000 के ऊपर है 2% एक्स्ट्रा। ठीक ही बोल रहे, नहीं है भाई, ये तो याद ही रखना पड़ेगा यार। ठीक है, तो one lakh forty three minus seventy five thousand the whole thing into 2%। और उसके बाद ये जो फर्नीचर वगैरह है, प्रॉपर्टी बोलता है the annual value of the property, The property was furnished by E limited during the March at 9400, इसका भी 20%।
20%।
तो सब मिला मिलू के हाउस का वैल्यू आएगा, यानी कि आपका सैलरी इनकम में हाउस का वैल्यू जुड़ जाएगा। On 1 December E limited provided Simon with an interest free loan 84,000 which use to purchase a holiday cottage. इसमें इंटरेस्ट कितना टैक्सेबल होता है? 2% ना, अगर एम्प्लॉयर कुछ ले रहा है तो 2 माइनस करके।
Yes sir.
तो 1 दिसंबर से मार्च तक, दिसंबर से मार्च 4 महीना, तो 84,000 का at the rate of 2% into four by twelve, यानी कि यहां से ये उनका सैलरी इनकम हो जाएगा। तीन ही आइटम दिया है, ठीक है। फिर उसके बाद पार्टनरशिप में वो ज्वाइन किया है कब से? 1 जनवरी से, 4 महीना का है ना। The partnership tax adjusted trading profits for the 4 month period ended 30th April is 29,700. This figure is before taking account of capital allowance. पहले इसमें से कैपिटल अलाउंस माइनस करना है, मतलब कैपिटल अलाउंस का कैलकुलेशन होएगा, हो सकता है। The only item of plant and machinery owned by the partnership is a car which cost 25,000 on 1st February. The car has a C02 emission of 125 grams per kilometer. It is used by Art and 40% of the mileage is for private journey. तो गाड़ी के अंदर हम लोग बोलेंगे ये तो 125 50 से ज्यादा है, स्पेशल रेट पूल में जाएगा। गाड़ी के ऊपर डेप्रिसिएशन 6%, लेकिन उसके बाद भी 60%, because 40% for private purpose, business purpose only 60%. So 25,000 into 6% into 60%, whatever car का जो भी डेप्रिसिएशन आएगा।
सर एक बार ऊपर मतलब दिखाएंगे कि मतलब।
डेट क्या था पार्टनरशिप कमेंसमेंट का?
पार्टनरशिप में ये ज्वाइन किया फर्स्ट जनवरी को, इसका ईयर एंडिंग थर्टी अप्रैल है, पार्टनरशिप का ईयर एंडिंग। हम लोग ज्वाइन किए पार्टनरशिप में नया what do you से फर्स्ट जनवरी को, तो पहले ये जो साल भर का इनकम दिया नहीं, फोर मंथ्स का इनकम दिया है, तो इंटू फोर बाई ट्वेल्व भी करना होएगा भाई। ये जो इनकम है ये फोर मंथ्स का ही है, it is not year. So depreciation भी तो मंथ वाइज होता है ना। Capital allowance twenty five thousand into six percent into sixty percent into four by two.
Depreciation actually depreciation month wise नहीं होगा।
अगर आपका बिजनेस का इनकम बारह महीना का है तो डेप्रिसिएशन बारह महीना का, अगर आपका बिजनेस का इनकम चार महीना का है तो डेप्रिसिएशन भी चार महीना का।
ओके, मतलब यहाँ पर हम जिस दिन से ज्वाइन करेंगे उसको कंसीडर करेंगे उसी दिन।
नहीं, हम नहीं कंसीडर करेंगे। ये लोग बोल रहे हैं कि ये जो इनकम है ये चार महीना का है, हम कहां कंसीडर कर रहे हैं। The only item ये लोग जो बोला फोर मंथ्स पीरियड एंडेड, ये लोग बोल रहे हैं, तो हो सकता है कि जिसमें हम ज्वाइन किए वो फर्म भी उसी दिन से चालू हुआ है, हो सकता है, because फिर ये लोग क्यों, क्यों ईयर नहीं बोल रहे।
इस के लिए पूछ रहा था।
हाँ, ये लोग फोर मंथ्स बोल रहे हैं ना, हम लोग क्या करें। अगर ये बारह महीना का इनकम देता हम डेप्रिसिएशन बारह महीना का लेस करता। Profits are shared forty percent Simon, sixty percent Art. This is after paying an annual salary six thousand to Art. तो आपका जो कैपिटल अलाउंस माइनस करने के बाद प्रॉफिट आएगा, उसमें से सैलरी एक आदमी को दे दिया गया, बैलेंस जो प्रॉफिट बचा उसको फोर्टी सिक्सटी। हम लोग का नाम क्या है? हम लोग का नाम आर्ट है कि सीमन है? सीमन है। तो जो बैलेंस प्रॉफिट बचेगा वो सीमन को फोर्टी परसेंट मिलेगा। तो आपका पार्टनरशिप में से जो इनकम आएगा वो आपका बिजनेस इनकम माना जाएगा, self employment income. Salary, फैलरी, remuneration जो भी आपका है वो सब आप अपने इनकम में जोड़ेंगे। यानी कि यहां से ऊपर से बिजनेस सैलरी इनकम आ गया, यहां से बिजनेस इनकम आ गया। फिर Simon owns a freehold house which is let out, which is let out furnished. The property was let throughout the tax year 22-23 at a monthly rent of sixty six sixty. Property income बोलता है घर भाड़े पे दिया है तो प्रॉपर्टी इनकम उसको हुआ, तो six sixty into twelve because per month. During the tax year, Simon paid council tax one three two zero in respect of the property. He also replaced the property washing machine during the year. The old washing machine was sold for seventy, being replaced by a washer dryer nine seventy. The cost of similar washing machine would have been seven thirty. अगर रिप्लेसमेंट करेंगे तो हम लोग को खर्चा डिडक्शन मिलेगा, लेकिन नया खरीदेंगे तो नहीं मिलेगा। तो वॉशर ड्रायर नया है लेकिन सिमिलर वॉशिंग मशीन का मिलेगा।
तो 730 माइनस 70 मिल जाएगा डिडक्शन, लेकिन 970 वॉशर का नहीं मिलेगा, और जो म्युनिसिपल टैक्स है उसका डिडक्शन मिल जाएगा। यानी कि 660 इंटू 12 माइनस 1320 माइनस जो वॉशिंग मशीन आप रिप्लेस किए उसमें जो आपका एक्स्ट्रा पैसा लगा। There is no concept of depreciation in property income. Straight away whatever replacement is done that will be deducted. और तो कुछ दिया नहीं है, तीन तरह का इनकम निकालने बोला है। बोलता calculate Simmons taxable income for the year. पहले सैलरी इनकम लिखना चाहिए, बिजनेस इनकम लिखना चाहिए कि प्रॉपर्टी इनकम, क्या लिखना चाहिए पहले?
वैसे सैलरी मतलब ऐसा तो कुछ मैटर तो नहीं करता।
जो मर्जी है वो लिखिए, जो मर्जी है वो लिखिए। लिखने के लिए कॉलम यहां पर दो ठो बनाए कि तीन ठो बनाए कि एक ठो बनाए, जो मर्जी है वो बनाइए। उनका आंसर अगर देखेंगे उसे ही कॉलम बनाएंगे। ये बहुत सारा स्टूडेंट लोग नौटंकी करता है, ऐसा कुछ रूल नहीं है। क्यों नहीं है? ध्यान दीजिए, अभी दिखाते हैं। इंस्टीट्यूट मार्किंग आपको कैसे दे रहा है उस पर ध्यान देंगे ना, कि अपना बुद्धि लगाएंगे, हमको नंबर मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कि हैन तैन अगड़म बगड़म नहीं बात करेंगे, ठीक है। टैक्स स्पेसिमेन सेल्फ मार्क कितना नंबर में जाना है? 33 नंबर, 33 नंबर में आ गए हम लोग। आंसर क्लिक कर लिया। आंसर में देखने के लिए नहीं, मैं नीचे मार्किंग गाइडलाइंस में जा रहा हूं। बोलता है अगर आप सैलरी का फिगर है 24 जो कि क्वेश्चन में दिया हुआ है, लिखेंगे आधा नंबर। इसमें कोई बुद्धि नहीं है, मानव भी लिखेगा आधा नंबर मिल जाएगा। सैलरी लिखेंगे आधा नंबर। बेनिफिशियल लोन का कैलकुलेशन 4 महीना का, क्योंकि आपने लोन दिसंबर में लिया मार्च तक, सही लिखेंगे एक नंबर। मान लीजिए टोटल आपका रॉन्ग है, टोटल इनकम गलत है, लेकिन ये मार्क्स मैं वैसे ही दूंगा जैसे ये लोग बोला है। मेरे पास कोई राइट नहीं है आपको कमती बेसी देने का। लिविंग एकोमोडेशन एनुअल वैल्यू सही लिखे, क्वेश्चन से कॉपी करना है आधा number. Additional benefit calculation, additional benefit 1360 कहां से आया? एडिशनल बेनिफिट वर्किंग नोट 1, ये जो एडिशनल बेनिफिट 2% निकाले, 143 लिखा एक नंबर, 75,000 माइनस किया आधा नंबर, 68,000 पे 2% निकाला आधा नंबर, सब मिला मिलू के 2 नंबर है इसका। ये एक एक स्टेप पे स्टूडेंट 1,43 क्वेश्चन से देखकर लिखना है, एक नंबर मिलेगा।
फेल होने के लिए दम चाहिए। फर्नीचर का 20% एक नंबर और, ट्रेडिंग प्रॉफिट के लिए नीचे वर्किंग, तो ट्रेडिंग प्रॉफिट के लिए बोल रहा है, ट्रेडिंग प्रॉफिट के लिए बोल रहा है, ट्रेडिंग प्रॉफिट क्वेश्चन से कॉपी करना है। डेप्रिसिएशन 6%, 60%, 4 महीना का माइनस करना, उसका 2 नंबर, इसका 2 नंबर है। आप बिजनेस इनकम गलत निकालिए, डेप्रिसिएशन सही 2 नंबर, सैलरी पेड टू 8, 4 महीना का वो एनुअल सैलरी दिया हुआ था, मैं ध्यान नहीं दिया था। 6000 लेस करेंगे नंबर 1 नहीं मिलेगा, 2000 लेस करेंगे 1 नंबर। फिर उसके बाद आप बोलेंगे हमारा शेयर 40% आधा नंबर, तो आपका सैलरी और आपका 10,960 आपका बन गया टोटल ट्रेडिंग प्रॉफिट। ये 5940 कहां से आया? Simmons trading income assessment for 22-23 क्यों किया है ये? Because हम लोग का ये अप्रैल तक का है, हम लोग का तो ईयर मार्च तक का है ना, 6 अप्रैल, तो 3 महीना का इनकम लेना है, वो हम सोचा ही नहीं था। ये मेरे को भी एक नंबर नहीं मिलता, 10,960 ऊपर नहीं जोड़ सकते। 3 महीना का इनकम इंटू थ्री बाई फोर, 8,220, ये ऊपर आ गया। अब उसके बाद प्रॉपर्टी इनकम, प्रॉपर्टी इनकम में सीमंस का each for the period January to April, the partnership car 50 grams, ये तो नॉर्मल नोट है। प्रॉपर्टी इनकम यहां है, 12 महीना का रेंट, म्युनिसिपल टैक्स, और ये, ये पूरा आधा नंबर, आधा नंबर, डेढ़ नंबर, टोटल में 2 नंबर मिल जाएगा। ऊपर ले जाके छप्पा मारे। फिर उसके बाद पर्सनल अलाउंस 12,570 लिखने का आधा नंबर, टोटल 32, यानी कि ये सारा जोड़िए, आधा एक डे आधा एक, जहां जहां राइट है नंबर है। मल्टीपल चॉइस में पार्ट मार्किंग नहीं है, पार्ट ए और बी में राइट तो मार्क्स, रॉन्ग तो लड्डू, बट पार्ट सी के अंदर सब जगह पार्ट मार्किंग है। पार्ट सी होने से स्टूडेंट पास हो रहा है, पार्ट ए और बी होने से स्टूडेंट फेल हो जाता। स्टूडेंट को लगता होगा मल्टीपल चॉइस इजी एग्जाम होता है, बट सब स्टूडेंट गलत सोचते हैं। अगर ऐसे टाइप एग्जाम है तो इजी एग्जाम होता है, मल्टीपल चॉइस डिफिकल्ट एग्जाम होता है। The property was purchase more than 6 years, so the benefit is based on the mark, ये सब यहां लिखना है। 6 इयर्स वर्षा ने सही बोला था, मैं झूठ बोल रहा था, आप यहीं पर लिख दीजिए प्रॉपर्टी 6 इयर्स ओल्ड लिख दीजिए यहीं पर, नीचे छापना नीचे छाप दीजिए। सिमंस पार्टनरशिप यहां कुछ है नहीं, बोला पार्टनरशिप का इनकम 1 जनवरी से 1 अप्रैल तक ही आएगा, 3 महीना का ही आएगा। द पार्टनरशिप कार 50 ग्राम से ज्यादा है तो स्पेशल रेट में 6% मिलेगा। आपको ये सब अलग से नहीं लिखना, ऊपर ही डा, कोई रूल नहीं है कि आपको ऐसे ही एकदम फर्स्ट लाइन फर्स्ट ऐसे, अपनी मर्जी। <coughs> अगर मान लीजिए इसके ऊपर टैक्स निकालने बोलता तो टैक्स कितना होता ये इनकम पे? 34,240 पे टैक्स लाइबिलिटी कितना होता?
Sir twenty percent.
बस खत्म। Because 12,570 माइनस करने के बाद स्लैब है 37,700 तक 20%, फिर 37,700 से 1,50,000 40%, फिर 1,50,000 से ज्यादा 45। आपका 37,700 के अंदर है। अगर टैक्स निकालने बोलता तो एक नंबर उसका भी होता, ठीक है, बट सिंस बहुत सिंपल हो जा रहा है, अब निकालने नहीं बोला। बिलीव करिए, पार्ट ए और बी से ज्यादा इजी पार्ट सी है। डरते हम लोग पार्ट सी में हैं, जबकि नंबर एग्जाम में वहीं पर आएगा। आप जितना जितना राइट करेंगे नंबर आते जाएगा, चपा चप चपा चप। रॉन्ग करने के बावजूद बेवकूफ से बेवकूफ स्टूडेंट भी 40 नंबर में 20-25 नंबर इजीली उठा सकता है। यानी कि थोड़ा बहुत भी मल्टीपल चॉइस राइट कर देंगे, पास। टैक्स का पास परसेंटेज जितना पेपर है इसके लेवल में सबसे ज्यादा है, सिलेबस ज्यादा है, थोड़ा याद करना है, बट पास परसेंटेज सबसे ज्यादा है। हम झूठ नहीं बोल रहे, मोटिवेट नहीं कर रहे, जो फैक्ट है वो बता रहे हैं। आप खोल लीजिए इंस्टीट्यूट का वेबसाइट, हर सब्जेक्ट में पास रेट टैक्स से कम है। क्यों है? Because easy है पास होना। पूरा चीज याद करके 90 नंबर लाना थोड़ा डिफिकल्ट है, बट पास होने तो लॉलीपॉप है, कुछ है ही नहीं। अगर प्रॉब्लम हो रही है इसका मतलब बहुत ही खराब पढ़ाई की है, नहीं पढ़ेंगे तो कैसे होएगा यार, उसका तो कोई सॉल्यूशन नहीं है। उसके लिए तो दूसरा सब्जेक्ट और तकलीफ देने वाला है। अभी जब एफ पढ़ेंगे नेक्स्ट सब्जेक्ट तकलीफ और ज्यादा होएगा, तब ध्यान आएगा सर बोले थे टैक्स इजी है, तब उस समय याद आएगा, तब बात करेंगे। अभी तो आप पढ़े नहीं है ना दूसरा subject, how I will say. State two advantages for the partnership of choosing 30th April as its accounting date rather than 5th April. बोलता है हम लोग अकाउंटिंग डेट 30th अप्रैल अगर पढ़ते, पकड़ते हैं तो क्या फायदा होता है, दो ठो एडवांटेज बोलिए। हमको भी ध्यान नहीं आ रहा है, हम कॉमन सेंस लगा रहे हैं, सच्ची बोल रहा हूं, विद्या कसम मेरे को भी नहीं ध्यान आ रहा है कि अकाउंटिंग ईयर डेट अगर हम लोग मार्च नहीं लेते हैं दूसरा लेते हैं तो क्या फायदा होता है।
सर एक बार जरा क्वेश्चन रिपीट करेंगे, मतलब दिख नहीं रहा हमको फिर से।
ओवरलैप प्रॉफिट का शायद कुछ।
ओवरलैपिंग प्रॉफिट,
सर,
हाँ
सर एक बार क्वेश्चन रिपीट करेंगे, दिख नहीं रहा दूसरा।
क्वेश्चन बोल रहा है state two advantage for the partnership of choosing 30th April as its accounting date rather than 5th April.
Sir तो ओवरलैप प्रॉफिट की वजह से होगा, क्योंकि हम लोग अगर थर्टी अप्रैल को लेंगे तो हमें सिर्फ मतलब, अ, एकदम कम ओवरलैपिंग प्रॉफिट होगा, क्योंकि हमें तो थ-, फर्स्ट फिफ्थ अप्रैल तक का देना ही पड़ता है, वो तो मैंडेटरी है। अगर हम फिफ्थ अप्रैल के बाद का डेट लेंगे पहले तो हमें अ, उस साल का पूरा मतलब दो बार टैक्स देना पड़ेगा पूरा अमाउंट।
बाद में रिबेट मिल जाएगा, लेकिन एक बार तो शुरू में डबल टैक्स लग जाएगा, है ना।
सर सीजेशन तो मतलब बिजनेस तो हम बंद कर लेने के लिए नहीं खोलते ना ओवरलैपिंग।
हाँ, और कोई? मेरे ख्याल से जो टैक्स पेमेंट करना है वो भी डिले हो जाएगा ना, टैक्स पेमेंट डेट।
कैसे हो जाएगा? हाँ, पेमेंट डिले हो जाएगा, लेकिन वो अगर ओवरलैप बढ़ जाता है तो एडवांटेज तो नहीं होगा ना, हम लोग तो सीजेशन में जाएँगे ही नहीं।
हाँ, तो यहाँ पर तो एडवांटेज बोलना है ना,
हाँ।
दो एडवांटेज बोलना है, दो point.
Sir one reduces our overlap profit and उसकी वजह से तो टैक्सेबिलिटी भी डाउन होगा, मतलब हमें कम टैक्स देना पड़ेगा।
और दूसरा मेरे ख्याल से पेमेंट ऑफ टैक्सेस, ध्यान नहीं है मेरे को डेट फेट क्या है इंडिविजुअल का,
सर पेमेंट ऑफ टैक्सेस में मतलब कैसे आएगा?
उसमें है ना कि जहाँ से आपका बंद होएगा ईयर उसके बाद नौ महीना के अंदर है, नेक्स्ट ईयर का जनवरी है, क्या है।
हाँ सर नेक्स्ट ईयर का वो तो हमारा
जनवरी आएगी।
हाँ
ईयर एंडिंग इफेक्ट करेगा।
तो वही तो ईयर एंडिंग हम अप्रैल ले रहे हैं तो उससे कुछ नहीं हो रहा है मार्च लेने के बजाय। ध्यान हमको भी
नहीं सर अगर हम
नहीं याद आ रहा है मेरे को भी, सच्ची में हमको भी देखना पड़ेगा। I am also not in a position to comment. क्या ये लोग लिखता है, the interval between earning profits and paying the related tax liability will be 11 months longer. This can be particularly beneficial where profits are rising. It will be possible to calculate taxable profits well in advance of the end of the tax year, making it much more easier to implement tax planning and make position pension contributions. वो लोग वो सब नहीं लिखा जो हम लोग बोले। वो लोग बोल रहे हैं कि पहले तो आपको जो टैक्स कमाए हैं प्रॉफिट पे और जो टैक्स देना है उसमें 11 महीना का गैप मिल रहा है। अगर आप मार्च में, लेकिन मैं ये सोच रहा हूँ कि अगर हम लोग मार्च अप्रैल फिफ्थ अगर ईयर एंडिंग रखते तो फिर तो 12 महीना का गैप होता, नहीं क्या? The interval between earning profits and paying the related tax liability will be 11 months longer. 11 months longer बोलने का मतलब अप्रैल से लेकर मार्च, अप्रैल ईयर एंडिंग है तो नेक्स्ट ईयर मार्च तक। This can be particularly beneficial where profits are rising. It will be possible to calculate taxable profits well in advance of the end of the tax year, making it much easier to implement tax planning and make pension contributions. ये सेकंड नंबर तो समझ में ही नहीं आ रहा है। बोल रहा है कि जब आपका ईयर एंडिंग,
सर वहाँ पर मतलब कहीं पर ये नहीं लिखा था ना कि मतलब हम लोग मतलब बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं, इसीलिए ये ओवरलैप प्रॉफिट वाला कॉन्सेप्ट नहीं आया।
नहीं, ओवरलैप प्रॉफिट क्यों नहीं आएगा, क्या प्रॉब्लम है? वो लोग दो ठोली का तो क्या दो ही पॉइंट है क्या? ओवरलैप सही है
नहीं, मतलब वहां पर तो कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस नहीं मतलब बोला ना।
नहीं, पूरा तो सम सॉल्व किए वो लोग, तो सॉल्व किए ना चार महीना का प्रॉफिट, तो पूरा तो कमेंसमेंट ऑफ बिजनेस ही तो है, पार्टनरशिप उसी समय चालू हुआ है।
हाँ।
तो ओवरलैप प्रॉफिट को अगर हम लोग को गिराना है तो अगर हम लोग अप्रैल लेंगे तो in that case next year में अकाउंटिंग ईयर एंड हुआ, ओवरलैप प्रॉफिट हम लोग का कम आएगा। अगर हम लोग और ज्यादा जून जुलाई अगस्त कुछ लेते हैं या मार्च लेते हैं मान लीजिए, तो मार्च तक का प्रॉफिट लगेगा, फिर वापस से फर्स्ट मार्च से लेकर फिर लगेगा। लेकिन ओवरलैप के अंदर प्रोविजन क्या था? Accounting year ending in the next year, less than 12 months equal to 12 months greater than 12 months, this is less than 12 months.
Yes sir.
तो लेस देन 12 मंथ्स होने से क्या था?
सर लेस देन 12 मंथ होने से हमारा फर्स्ट जो ईयर है उसका तो मतलब एक्चुअल बेसिस पे टैक्स लगेगा, और ट्वेल्व मंथ, ट्वेल्व मंथ से कम होने की वजह से हमारे यहाँ पर 4 मंथ्स है, तो हमें आगे का 8 मंथ का भी मतलब प्रॉफिट, अ, कैलकुलेट करके उसको फिर देना।
और
और थ्री ईयर से सी वाई मतलब करंट ईयर
नहीं, एक सेकंड, जैसे यहां अप्रैल है तो पहले तो हमारा ईयर मार्च फिफ्थ मार्च फिफ्थ अप्रैल 2023 खत्म, तो हम जो बिजनेस चालू किया फर्स्ट जनवरी से फिफ्थ अप्रैल, तीन महीना का मेरे को इनकम पे टैक्स देना है।
तीन महीने कैलकुलेट करना पड़ेगा। हाँ
फिर सेकेंड ईयर जब हम जाएंगे तो वो कहां से कहां तक होएगा?
सर, पहले हमें जनवरी से अप्रैल का मतलब, अ, प्रॉफिट लेना है, और अगर यहाँ पर तो फ्यूचर प्रॉफिट नहीं बोला है, इसलिए हमें मतलब
हाँ हाँ, फ्यूचर भी रहेगा उस केस में, मार्च वापिस से हम लोग का अप्रैल 24 आएगा तो भी रहेगा।
प्रॉफिट भी मई से दिसंबर तक लेना है, एक्सटेंड करना है 8 मंथ, टोटल में 12 मंथ करना है, मई से दिसंबर तक एक्सटेंड करना पड़ेगा। और जब हमारा मतलब थर्ड ईयर में लेंगे तब हमारा फर्स्ट मई से अगले साल का थर्ड, अ, थर्टी अप्रैल, वो करंट ईयर बेसिस।
सेकेंड ईयर हम नहीं ध्यान कर पा रहे। सेकेंड ईयर क्या था जब आपका ईयर एंडिंग अप्रैल में हुआ थर्टी अप्रैल, तो कौन सा महीना का प्रॉफिट?
सेकेंड ईयर जब अब, हाँ, पह-, वो जनवरी से दिसंबर तक लेना है।
सर इस, सर इसमें जो थर्टीएथ अप्रैल को हम लोग क्लोज करेंगे मान लीजिए, तो स्टार्टिंग का चार महीने का टैक्स हम लोग निकाल लिए, उसके बाद नेक्स्ट अकाउंटिंग पीरियड हमारा क्लोज होगा थर्टीएथ अप्रैल को।
हाँ। हाँ।
तो जब भी हम लोग सेकेंड ईयर लेते हैं तब हम लोगों को सीधा सा रूल हम लोग हम अपने हिसाब से बोल रहे हैं कि बारह महीना हमको पकड़ना है।
हाँ। हाँ। हाँ।
अगर हमारा बारह महीने से ज्यादा पीरियड है तो हम लोग प्रोपोर्शनेट कर लेंगे। अगर बारह सेकेंड ईयर अगर बारह महीने से कम है तो आगे वाला जो साल पकड़ाएगा उसका महीना हम लोग ठीक से लेते हैं ऐसे। तो अगर हम लोग अगला बार तीस अप्रैल को हम लोग अकाउंट क्लोज करेंगे तो हम लोग अप्रैल से पीछे बारह महीना पकड़ेंगे तो हमारा अप्रैल का हो जा रहा है, तो शायद इस वास्ते हम लोगों का ओवरलैपिंग प्रॉफिट नहीं आ रहा है, क्योंकि पहला बार तीस अप्रैल को हम लोग क्लोज किए तो हम लोग पीछे का चार महीना का उठा लिए
चार महीना नहीं उठा सकते।
अंटिल मार्च, अंटिल मार्च, अंटिल मार्च।
हाँ ठीक है, हाँ हाँ
और उसके बाद में जब अगला बार हम लोग क्लोज करेंगे अपना अकाउंट तो थर्टीएथ अप्रैल को क्लोज करेंगे, तो उस समय जिस, जिस समय क्लोज करेंगे तो उस समय का वो, वो जिस साल पड़ेगा, माने कि कौन सा साल था, 30 अप्रैल 2022 था I guess, तो वो 22-23 में पड़ेगा, तो उस समय बा-, पीछे का 12 महीने का हम लोग पकड़ के लेकर के चलेंगे, तो पीछे का 12 महीना लेंगे तो फिर अप्रैल से ही हमारा काउंट हो जाएगा।
हाँ।
तो ओवरलैपिंग कहाँ गया हम लोग का? शायद इस, इस बात से ओवरलैपिंग नहीं आ रहा है। अगर एक बार डेट देखें तो
सर ओवरलैपिंग तो आएगा ही
आएगा ही ओवरलैपिंग तो यार।
कैसे सर?
सर, 11 मंथ्स का आएगा यहाँ पर। सर एक मतलब शॉर्ट एग्जांपल से समझाने की कोशिश करता हूँ।
एक्चुअली क्या है कि हम लोग थोड़ा ऊपर ऊपर से जाना चाह रहे हैं। अगर हम लोग चीज का गर्त में घुसेंगे ना तो एग्जाम्पल क्लियर होएगा। उसके लिए मेरे को प्रोविजंस खोलना होएगा, सॉरी हम भी खोलता है कि लेस देन 12 मंथ्स पूरा स्टोरी क्या है। ये हम लोग का सीट में फर्स्ट में था क्या?
हाँ सर, फर्स्ट शीट में।
हाँ, ये सेकंड हम खोल लिया। फर्स्ट वाला सीट में एकदम लास्ट के तरफ था,
हाँ सर, 200 पेज के करीब।
वही बोल रहे हैं।
सर ये वाला
यहां पर क्या है, ongoing start of the trade cessation, वो नहीं, नहीं इसके ऊपर था फिर,
नहीं सर, नीचे, हाँ उसके नीचे
हाँ इसी के नीचे, नीचे, ठीक है समझ गया सर। ऑनगोइंग में आपका लेस देन 12 मंथ्स है। First 12 months of the trading that is from date trade started. अब एक बात सोचिए कि मान लीजिए क्वेश्चन के अंदर जो भी डेट है, मान लीजिए हम लोग अपना साल का बात कर रहे हैं, हमारा पहला साल चालू हुआ जनवरी 2022 से और मैंने ईयर एंडिंग अप्रैल 2022 एंड रखा। तो पहले पहला साल तो जनवरी 2022 से लेकर फिफ्थ अप्रैल, that is 3 महीना का टैक्सेबल, वो जनवरी 22 मतलब 21-22 में टैक्सेबल हो गया। अब मेरा 22-23 सेकेंड ईयर है जिसमें लेस देन 12 मंथ्स है, तो लेस देन 12 मंथ्स होने से first 12 months of the trading from the trade started, मतलब जनवरी से लेकर दिसंबर तक 22-23 में टैक्सेबल इनकम होगा। जनवरी से लेकर दिसंबर तक 22-23 में टैक्सेबल इनकम होगा, यानी कि जो 3 महीना का इनकम, क्या बोले, जो 3 महीना का इनकम मेरा फर्स्ट, फर्स्ट ईयर हुआ, वो 3 महीना का इनकम अभी दोबारा टैक्सेबल हो जाएगा। अब हम तीसरा साल जाएंगे, जब अप्रैल 2024 में जाएंगे तो अप्रैल 2024 में कौन सा इनकम टैक्सेबल होएगा?
सर मई से अप्रैल तक।
मई से अप्रैल तक, श्योर।
Yes sir.
Third year के लिए क्या बोल रहे हैं? Third tax year unless no POA in the second year, in which case the tax for the 12 months. तो मेरा तो पीओए था, सेकंड टैक्स ईयर के लिए ये हो गया, third tax year current year basis, third tax year तो करंट ईयर बेसिस बोल रहा है यार।
सर करंट ईयर बेसिस तो वही होगा, मतलब अगर
सर इसमें प्रियजीत करेक्ट है सर, क्योंकि प्रियजीत जो बोल रहे हैं वो एकदम सही है।
क्या क्या?
जैसे जब हम लोग थर्टीएथ अप्रैल 2022 ले रहे हैं ना, जब हम लोग, अ, ईयर एंड, तो हमारा पहला बार मार्च 2022 तक आ गया, जनवरी फरवरी मार्च का 3 महीने का, और फिर तीन, हाँ वो साल गया
हाँ गया वो साल, दूसरा साल जनवरी से दिसंबर हो गया।
नहीं, जनवरी से दिसंबर क्यों, जनवरी से अप्रैल तक ना।
क्यों लिखा ना लेस देन 12 मंथ्स होने से, अगर सेकेंड ईयर आपका अकाउंटिंग ईयर एंड है लेस देन 12 मंथ्स है, यहां देखिए ऊपर से डंडी कौन सा जा रहा है, less than 12 months, second year accounting year end है मेरा, जनवरी में चालू किए, अप्रैल 30 सेकेंड ईयर में आ रहा है, तो उस केस में फर्स्ट 12 months trading from the date of trade started, so first जनवरी से दिसंबर।
सर हम लोग तो थर्ड ईयर का बात कर रहे हैं ना, थर्ड ईयर में तो करंट ईयर बेसिस ही आएगा।
अभी पहले सेकेंड ईयर तो खत्म करें, सेकेंड ईयर तो जनवरी से दिसंबर होएगा,
हाँ
सोच लो, ठीक है। अब थर्ड ईयर में गए, थर्ड ईयर में नीचे उतरे तो बोलता है current year basis unless no POA ended in the second year, in which case tax the last 12 months of the long period of accounts. तो ये थर्ड ईयर में तो करंट ईयर बेसिस होएगा, यानी कि थर्ड ईयर में करंट ईयर बेसिस जो मेरा अप्रैल 2022 वाला इनकम है वो टैक्सेबल होएगा। अगर हम जनवरी 22 को बिजनेस चालू किया, मैंने ईयर एंडिंग रखा अप्रैल 2022, तो जनवरी 22 मतलब 21-22, 21-22 में 3 महीना का इनकम टैक्सेबल, फिर 22-23 मतलब नेक्स्ट ईयर जिसमें लेस देन 12 मंथ्स है, तो लेस देन 12 मंथ्स मतलब जनवरी से लेकर दिसंबर, फिर 22-23 में 23 वाला नहीं पकड़ेंगे because वो तो नेक्स्ट ईयर पहुंच जाएगा। 22-23 में जो अकाउंटिंग ईयर एंडिंग 22 वाला है वही। क्या भाई, क्या हम गलत है?
सर बाईस तेईस में तो हम जनवरी से दिसंबर ले लिए, अब थर्ड टैक्स ईयर तो ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर होगा, उसमें हमें
तो 23-24 में आपका ईयर एंडिंग कौन सा है, माने कौन सा महीना का?
थर्टी अप्रैल होगा ना, थर्टी अप्रैल होगा।
नहीं, थर्टीएथ अप्रैल 22 की 23, 22, 21, 22, 22, 23, 23 24 आप बोल रहे हैं क्या? आप
तेईस चौबीस में
23 24 में ईयर होगा अप्रैल 23।
अप्रैल तेईस, वो मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू से अप्रैल ट्वेंटी
हाँ 2023 तक, है ना? तो यानी कि आपका डबल बार टैक्सेबल क्या हुआ?
हाँ
खाली तीन महीना का इनकम।
नहीं सर, डबल बार टैक्सेबल हुआ फर्स्ट तीन महीने का।
हाँ, और इसके बाद इधर में और सॉरी अप्रैल से मई, मई से लेकर दिसंबर वाला।
हाँ, टोटल सेवन मंथ।
हाँ, और अगर हम लोग मार्च ईयर एंडिंग लेते तो क्या होता? मान लीजिए हम ये, because ये लोग का क्वेश्चन यही है ना, अप्रैल के बदले मार्च होता तो क्या होता? तो 21-22 में मार्च का लगता
सर तब ट्वेल्व मंथ का टोटल ओवरलैप प्रॉफिट आता।
कितना मंथ का,
ट्वेल्व मंथ का।
कैसे आता? यहां पर हम लोग ये स्टोरी में तब जाते हैं when the second tax year onwards, आपका first year ending second tax year है, लेकिन आप थर्टी फर्स्ट मार्च कोई टैक्स ईयर एंड मान लेते हैं उसी साल, तो फिर तो ये सब कोई कहानी है ही नहीं। क्या दादा, अगर आपका ये,
सर याद है हमने एक क्वेश्चन किया था जहाँ पर मैंने एक क्वेश्चन रेज किया था, फर्स्ट अप्रैल को, फर्स्ट अप्रैल को एक बिजनेस स्टार्ट हुआ था, तब हम लोगों ने बोला था कि मतलब, अ, हमें फर्स्ट मंथ का टैक्स देना पड़ेगा, फिर से उसका फिर से चालू होगा।
हाँ हम भी वही सोच रहे हैं, हाँ
यहाँ पर ही था, मतलब ईयर एंडिंग फर्स्ट अप्रैल या फिर थर्टी फर्स्ट मार्च था।
ऐसा कुछ किया था, आप ही पूछा था, अभी उसको भूल गया मैं क्या बोला था, <laughs> सॉरी सर।
हाँ हाँ, मैंने ही पूछा था।
लेकिन हमको लग रहा है कि अगर मार्च मानेंगे तो ओवरलैप क्यों आएगा? जनवरी फरवरी मार्च खत्म, नेक्स्ट ईयर से मार्च से अप्रैल चालू होएगा, मार्च से मार्च। ये स्टोरी तो second year tax year end होने से है ना। अगर आप फिफ्थ अप्रैल के अंदर बिजनेस ईयर एंडिंग मान लिया तो आपका तो फर्स्ट ईयर ही ईयर एंडिंग हो गया, ये कहानी में जा ही नहीं सकते नीचे। क्या लगता है सर? हम ये,
सर सेकेंड ईयर में जो होगा उसका भी तो ईयर एंडिंग सेकेंड ईयर के अंदर ही होगा।
हाँ हाँ, फर्स्ट ईयर का first year, second year second year, तो आपको डबल डबल ओवरलैप ये सब निकालने का जरूरत ही नहीं है।
सर ओवरलैप तो फिर से उस नाइन मंथ का निकालना पड़ेगा ना।
क्यों, किस लिए नाइन मंथ्स, कौन सा प्रोविजन के बेसिस पे? Ongoing year rule, first tax year, special opening year rules apply when a sole trader begins. First tax year, the tax year in which starts trade. Basis of assessment, actual basis, time apportioned the tax adjusted profits and tax from start of the date to the end of the relevant tax year. दिसंबर में चालू किए and made up her accounts on 30th November. Her tax adjusted profit for 12 months. यहां पर ये 30th नवंबर है, अगर ये फर्स्ट दिसंबर से थर्टी फर्स्ट मार्च होता Since is in the first year M is profit which are made in tax year, therefore the profits taxed in 21-22. For ease of calculation, the 5 days, this will also be the case in the exam. Second year, second year tax onwards. Second tax. यहां पर हम लोग का सेकेंड ईयर में माने क्या बोले, अगर हम लोग जाते हैं
सर जैसे हम सोच रहे हैं वैसे पब्लिशर को भी थोड़ा सोचना चाहिए था, एक ऐसा एग्जाम्पल भी देना चाहिए था।
नहीं तो हमको तो लग रहा है कि जो सोच रहे हैं कि 31 मार्च, तो 31 मार्च तो हर साल का अपने आप आ जाएगा, उसमें ओवरलैप का तो कोई टेंशन नहीं आ रहा है ना।
तो फिर तो ओपनिंग ईयर रूल मतलब
सर फिर कोई प्रोविजन ही नहीं होगा।
क्यों?
फर्स्ट ईयर में अगर कोई अकाउंटिंग एंडिंग है तो मुझे नहीं लगता कि ओवरलैप हो जाएगा, प्रोविजन ही नहीं बनता फिर, नहीं होगा।
हाँ वही तो बोल रहे हैं, नहीं होएगा सीधा। अगर सेकेंड ईयर में अकाउंटिंग ईयर एंड होएगा तो ही ये बेसिस ऑफ असेसमेंट कहानी चालू होएगा। तो इसीलिए आप लोग जो पॉइंट बोल रहे हैं यहां पर आंसर के अंदर कि भाई ओवरलैप प्रॉफिट हम लोग का मार्च होने से और अप्रैल होने से कम हो रहा है, ये तो उल्टा पड़ जा रहा है यहां, because मार्च के बदले अप्रैल होने से ओवरलैप प्रॉफिट आ रहा है, लेकिन अगर मार्च ईयर एंडिंग होता तो ओवरलैप प्रॉफिट नहीं आता। मेरे को तो ये लग रहा है, क्या लग रहा है आप लोग को?
सब घूम रहा है सर।
क्या? <laughs> Because यहां पर जो प्रोविजंस लिखा हुआ है वो चालू तभी होता है जब सेकेंड ईयर में आपका अकाउंटिंग ईयर एंड होएगा, तभी ये बेसिस ऑफ असेसमेंट झोल झाल चालू होता है। क्योंकि ये लोग बोलता है 12 मंथ्स का इनकम टैक्सेबल होएगा। आप जब बिजनेस स्टार्ट किए उससे आप बिजनेस का अकाउंटिंग ईयर एंड अप्रैल से स्टार्ट किए, आप मार्च मान, अप्रैल, मार्च मान रहे, माने थर्टीएथ अप्रैल, माने फर्स्ट थर्टीएथ अप्रैल मान रहे हैं, तो 12 महीना हुआ। मार्च से मतलब नहीं है, आप पूरा अकाउंटिंग पीरियड जहां से बिजनेस स्टार्ट करते हैं 12 महीना के अंदर रखते हैं, 12 महीना के बाहर रखते हैं, क्या रखते हैं, आपका अकाउंटिंग पीरियड एंडिंग क्या है, एग्जैक्टली 12 मंथ्स है कि 12 मंथ से ज्यादा है कि 12 मंथ से कम है। तो अगर 12 मंथ से कम है, हाँ
सर एक बात बोल, तो हाँ, मेरा मतलब है कि यहाँ पर ऐसा कुछ रूल अप्लाई, मतलब जो कैलकुलेशन कर रहे हैं वो ठीक ही है। ऐसा हो सकता है अगर मैंने दिसंबर को बिजनेस स्टार्ट किया, वो मार्च में खत्म हो रहा है, उसका ईयर
मेरा ईयर एंडिंग मैंने मार्च मान लिया, हाँ हाँ हाँ
मार्च मान लिया तो उसका गया। अब अगले साल का भी ईयर एंडिंग मार्च को ही आएगा।
हाँ, तो इस साल दिसंबर से मार्च टैक्स दे दिए, नेक्स्ट ईयर अप्रैल से मार्च दे देंगे, हो गया।
हाँ तो हाँ हाँ, तो हम, हम लोग जब देन ट्वेल्व मंथ्स का रूल अप्लाई करते तब भी तो हमारा लास्ट ट्वेल्व मंथ्स ही लेते, इसीलिए वहाँ पर ओवरलैप ऐसा मान।
लेकिन मोर देन 12 मंथ्स में तो प्रॉब्लम ये होता है, या लेस देन 12 मंथ्स में, मान लीजिए आप दिसंबर में चालू किए और आप जनवरी में ईयर एंडिंग बोल रहे हैं, तो अब हर साल आपका ईयर एंडिंग जनवरी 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 होते जाएगा, जो आपका इनकम टैक्स ईयर से मिल रहा नहीं है, तो ओवरलैप का टनकाला आएगा। लेकिन अगर आप मार्च मान ही लिए तो आपका जब चालू किए तब से मार्च उस साल, नेक्स्ट ईयर से मार्च मार्च खत्म।
यस सर, यस सर, आप थोड़ा लॉजिक तो लग रहा है।
हाँ, मेरे को तो लग रहा है ऐसा होना चाहिए यार। तो यहाँ पर अगर ये पॉइंट डालते हैं कि ओवरलैप प्रॉफिट कम लगेगा तो गलत हो जाएगा, नंबर नहीं देगा वो लोग, because overlap profit तब डालेंगे जब मार्च ईयर एंडिंग बोलेगा, तब overlap profit tax will not be there, तब बोल सकते हैं। अब क्या है कि पहला साल ईयर एंडिंग आप इस मार्च को मानेंगे कि नेक्स्ट मार्च को? अगर आप नेक्स्ट मार्च को मानेंगे तो भी प्रोविजन चालू होगा, because second year it is greater than 12 months, it is ending in the second year. तो शुरू में एक बार तो ओवरलैपिंग आएगा। हो सकता है ऑर्गेनाइजेशन 4 महीना में अकाउंटिंग ईयर एंडिंग नहीं माने, सोचेगा 4 महीना का क्या अकाउंट्स बनाए, सीधा 12 4 16 महीना बाद बनाएँगे। दुनिया भर में होता है ऐसा, इंडिया में भी होता है। लेकिन अगर आप पहला पीरियड मार्च 2023 को मान लिए, जनवरी में स्टार्ट किया, मार्च 2022 को मान लिया, 3 महीना कोई पहला पीरियड, तो स्टोरी खत्म, ऑल ओवर, दैट्स ऑल। तो यहाँ पर ये जो ये लोग लिखा the interval between earning profits paying tax liability 11 months, मेरे को तो ये पसंद नहीं आ रहा है। पेमेंट टैक्स करने का क्या डेट होता है?
सर हम लोग जब बिजनेस करते हैं उसमें तो दो इंस्टॉलमेंट में पे करते हैं ना हम।
लेकिन अगर एडवांस टैक्स नहीं सोचते हैं मान लो, तो, तो नॉर्मली पेमेंट डेट क्या है, भूल गया हम।
तो थर्टी, तो हमारा अगर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का अकाउंटिंग पीरियड है तो हमें twenty twenty four thirty first जनवरी को पे करना पड़ेगा।
और अगर मार्च एंडिंग है तो
सर जो भी एंडिंग है, मतलब जिस अकाउंटिंग पीरियड में आप, हाँ पहले एंड है।
हाँ जनवरी तक पे करना है, ठीक है। तो ये लोग 11 महीना क्यों लिख रहे हैं? The interval between earning profits and paying the tax liability is 11 months longer. अगर आप मार्च ईयर एंडिंग करते तो
सर इलेवन मंथ लॉन्गर क्यों होगा? अगर हम लोग फिफ्थ अप्रैल को बिजनेस मतलब अकाउंटिंग पीरियड रखते हैं, मान लीजिए कि
मार्च रखते,
हाँ, मार्च रखते हैं तो हमें ट्वेंटी ट्वेंटी फोर थर्टी फर्स्ट जनवरी को देना पड़ेगा। लेकिन हम अगर थर्टी फर्स्ट, थर्टी अप्रैल को रखते हैं तो हमारा अकाउंटिंग पीरियड जो एंड होगा वो ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर में होगा, तो हमें टैक्स पे करने, करना पड़ेगा थर्टी फर्स्ट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव को।
अच्छा, अगर हम लोग मार्च एंडिंग रखते तो मार्च 22 मतलब जनवरी 23, लेकिन अगर हम अप्रैल रखा है, अप्रैल रखा है तो कब तक होएगा?
वो ट्वेंटी फोर को होगा।
जनवरी 2024 है ना, तो वैसा लिखना चाहिए, ऐसे बोल रहा क्यों नहीं है यार?
हाँ
11 महीना लिखने से तो अच्छा नहीं लग रहा है, लॉजिक तो ये देना चाहिए। It will be possible to calculate taxable profit well in advance of the end of the year, making it much easier to implement tax planning and make pension. वो तो नॉर्मल है, आप अगर पूरा ईयर खत्म होने के बाद आप मोटा-मोटी ईयर रखेंगे तो आप टैक्स प्लानिंग के लिए आपको थोड़ा समय मिलेगा एक महीना का। लेकिन अगर आप पूरा पूरी ईयर मार्च ही रख देंगे, आज खत्म हुआ आज ही प्लानिंग करो, तो समझ में नहीं आता है। ये तो कोई अप्रैल के बदले मई होता, जून होता, सभी के लिए ये पॉइंट रेलिवेंट है कि after the year end you can do tax planning because your accounting year is that वहाँ तक है। Taxable profits well in advance, making it much easier to do the tax planning. But ये क्वेश्चन थोड़ा गड़बड़ है, मतलब हमको तो इजी नहीं लगा था कि किस तरह से हम लोग ये बोलें कि मार्च के बदले अप्रैल अकाउंटिंग ईयर एंड रखना अच्छा है। मतलब मान लीजिए ठीक से नहीं लिखेंगे तो दोनों लड्डू मिलेगा। मान लीजिए कोई लग-, कोई जन ओवरलैप प्रॉफिट लिख के आ गया, मान लीजिए सही भी है, एग्जामिनर नंबर नहीं देगा एक नंबर, आप ओवरलैप प्रॉफिट कम कैसे होएगा आप उसको बताएँगे नहीं तो they are not going to give you number just that you have mentioned overlap profit, not allowed, that's not self explanatory, that need to be explained in the exam, then you will get 1 marks. मान लीजिए एग्जाम में हमें
तो ऐसा आंसर लिखेंगे तो भी तो मार्क्स मिलने का चांस कम ही है, करके तो सीधा सीधा समझ नहीं आ रहा है।
कैसा आंसर, नहीं ये पहला वाला ठीक से नहीं लिखा है, दूसरा वाला तो ठीक ही है यार।
हाँ मतलब पहला वाला का ही बोल रहा हूँ।
हाँ माने ये मेरे को तो नहीं समझ में आया कि 11 महीना ज्यादा, एक सौ बोलना चाहिए एक साल ज्यादा नहीं क्या मार्च रखते तो आप जैसे समझाए कि मार्च जनवरी 23, लेकिन अप्रैल रखने से जनवरी 24, तो उस केस में हम लोग को टैक्स वगैरह पे करने का टाइम बहुत ज्यादा मिल जा रहा है, कैश फ्लो बच जा रहा है। कम से कम इतना लिख देता, cash flow payment can be deferred, tax payment can be deferred. ठीक है, मान लीजिए एग्जाम में ये क्वेश्चन है नहीं आ रहा है, कुश्ती नहीं लड़ना, आगे है क्वेश्चन और उसको बाद में कर लेना भाई, थोड़ी ना कुश्ती लड़ने बैठ जाना है, यार ये नहीं हो रहा है, थोड़ी ना वही फेल पास कराएगा। कोई तो क्वेश्चन हो सकता है जहाँ पर आपको लग रहा है नहीं समझ में आ रहा है, करें बाद में, पहले दूसरा करते हैं। बहुत जो लोग इसके कारण फेल होता है, पेपर छोड़कर आ गया, ये क्वेश्चन कर रहा है, हो रहा नहीं है, दिमाग लगाए जा रहा है। जब आप प्रैक्टिस करते हैं, ये सब चीजें प्रैक्टिस में काम आती है। कोई चीज नहीं ध्यान आ रहा है, भूल गए वो तो समझ में आ ही रहा है, साथ में time management. So if the student don't solve the papers in 3 hours, they can't pass the exam. Maybe you are very well studied और प्रॉब्लम होएगा, क्योंकि एग्जाम में जो गलती होगी वो घर में प्रैक्टिस, और ये प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म पे ही करना है। हम जो पेपर देगा वो तो नॉर्मल वर्ड और एक्सेल में करेंगे आप, लेकिन ये सॉफ्टवेयर पे आप इस पे करेंगे। यानी कि अभी भी अगर हम लोग किताब से खोल खोल कर पढ़े जा रहे हैं और ये नहीं कर रहे हैं, बहुत गलत कर रहे हैं।
आपका कोई टॉपिक बाकी है उसका तेल लेने गया, अब चुपचाप से यहां आके पेपर्स करिए। हम बीस, दस तारीख, ग्यारह बारह तारीख से बोल रहे हैं, ग्यारह बारह अगस्त से, दस दिन तो ऑलरेडी हो चुका। If you want to pass the exam, you need to solve, do every practice on the practice platform. मेरे ख्याल से अभी तक कोई भी चालू नहीं किया है। वर्षा चालू किए है क्या प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म पे?
यस सर, कल एक पेपर किया है।
अच्छा, कल से चालू किए। प्रियोजीत तो नहीं चालू किया, गारंटी।
नहीं सर, अभी तो बैकलॉग
आप ये सोच रहे बैकलॉग है, मान लीजिए बैकलॉग होते होते आठ दिन लग गया, जो नंबर आएगा उसमें पांच से सात नंबर कम आएगा। बैकलॉग है, चुपचाप से यहां पढ़।
नहीं सर, रिवीजन स्टार्ट किया है, रिवीजन स्टार्ट किया है।
हाँ, तो रिवीजन यहां से करना है।
हाँ।
यहां मान लीजिए आपको पूरा पेपर अभी नहीं करना है, तीन घंटा नहीं है आपके पास, एक घंटा है, आप पार्ट ए खोलिए, बी खोलिए, सॉल्व करिए उसको, यहीं पर सी खोलिए, एक क्वेश्चन करिए, दो करिए, उसके बाद उसके बेसिस पे रिवीजन करिए। टाइम मैनेजमेंट, मान लीजिए क्वेश्चन है दस नंबर का है, तो दस नंबर हंड्रेड मार्क्स के लिए वन एट्टी मिनट्स, दस नंबर के लिए एटीन मिनट्स, बीस मिनट में आपका हो जाना चाहिए ऑन the screen. ऐसे समझिए
ओके सर, आज आज से स्टार्ट कर।
आज से, जिससे दस नंबर बेसी आएगा। निशांत जी, पायल जी, मान लीजिए सोच रहे एग्जाम नहीं देंगे, बट अगर देना पड़ गया तो इसी से पढ़ना है। बीस तारीख जब आ जाए पूरा का पूरा प्रैक्टिस प्लेटफॉर्म बेस्ड स्टडी, और दो पेपर, कम से कम दो पेपर क्लास के अलावा, टेस्ट के अलावा, पूरा तीन घंटा में सॉल्व करना जरूरी है ऑन the platform. मैंने पहले दस तारीख को, ग्यारह तारीख को बोला था कौन सा पेपर, कौन सा बोला था मैंने, क्या भाई मैंने बोला यहां पर ये टैक्स का टैक्सेशन है, यूके टैक्सेशन में जाइए, यूके टैक्सेशन में जाके ऑफिशियल रिसोर्सेस, उस पर प्रैक्टिस एग्जाम, ये तीन तो पेपर है, एक तो दो हज़ार तेईस का नया बनाया है वो लोग, और एक दो ठो और, इन तीन में से कोई दो तभी खोलना जब तीन घंटा पूरा हाथ में हो। मान लीजिए पेपर करना है वर्षा जी, मान लीजिए आपको कल करना है, परसों करना है, आप इसको तीन घंटा खोलिए और पूरा सॉल्व करिए ऑन the screen. उसके बाद एक डेढ़ घंटा आप मॉडल आंसर से इवैल्यूएट करके अपने आप को चेक करिए। उसके बाद एक डेढ़ घंटा आप रिवीजन करिए, कौन सा एरिया गलती हुआ, क्या भूल गए वगैरह। छह घंटा इस पे दिए, अब दूसरा में आ जाइए दूसरे दिन। दो पेपर तीन तीन घंटा में करना मस्ट। और ऊपर का जो पेपर्स है, जैसे जैसे टाइम मिले थोड़ा थोड़ा बढ़ती है यार, बढ़ती है। कोई को भी पास होना है, कोई को भी, और अच्छा नंबर लाना है, बस सारा यहीं से पढ़ना है। स्टडी टेक्स्ट एग्जाम किट तेल लेने गया, स्टोरी फिनिश।
कोई टॉपिक आपका असेसमेंट प्रोसीजर बाकी है, मेरा भी तो अभी तक बाकी था, क्या पढ़ना है उसके अंदर, कभी भी निकाल देंगे उसको। चुपचाप से यहां क्वेश्चंस करना चालू करिए without any second thought, any single second, because अभी भी टाइम है। अभी भी इस वीक का 3 दिन, नेक्स्ट वीक का 7 दिन, 10 दिन और 1-2 दिन मंडे ट्यूसडे जब भी एग्जाम है यार, सो 10-12 दिन अभी भी है। अभी भी अगर फॉलो करेंगे इजीली पास हो जाएंगे। सिलेबस ज्यादा है but this is very easy subject to pass. In skill level the easiest subject to pass. ठीक है, मैं ये नहीं कर रहा, मेरे को एक आदमी से मिलना आ गया, वो 10 मिनट से बैठा है। आप लोग ये 35, 36 करेंगे, हम लोग नेक्स्ट वीक भी करेंगे। पहले हम लोग इस संडे को शाम को 5 बजे आपके पास टेस्ट का पेपर जाएगा। हुआ रिवीजन नहीं हुआ आप करिए, फेल होइए कोई बात नहीं, एग्जाम में फेल नहीं होएंगे यार, क्लास टेस्ट में फेल होएंगे, एग्जाम में पास होएंगे। हर स्टूडेंट को हम देखते हैं, मान लीजिए क्लास टेस्ट में 30-35 नंबर लाया, एग्जाम में 60 नंबर लाता है। जेन्युइनली कोई चीज खोलना नहीं है, जो आता है वो करेंगे, पता तो चले ना कहां कहां क्या चीज भूल गए हैं, उसके ऊपर वर्क किया जाएगा मंडे से। Okay, leaving, tata, bye bye. Sunday 5 o'clock I will mail the paper, you need to submit the answer by 8 PM.
Exam चार बजे रख सकते हैं क्या?
4 बजे रख सकते हैं, 4 से 7, ठीक है।
हाँ चलेगा।
इतना कंफ्यूजन आप लोग मत डालिए, लास्ट फाइनल 4 टू 7, ठीक है, हाँ ठीक है, okay
हाँ चार से सात या।
Yes sir, yes sir.
Okay, thank you, bye.
Thank you.
या।